Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Social pharmacy का चैप्टर नंबर 4, जहां आज हम लोग पढ़ने वाले हैं microbiology के बारे में, है ना। microbiology मतलब सीधी सी बात है, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हमारे मतलब के हैं, सारे नहीं पढ़ने हैं, जो हमारे मतलब के और कौन-कौन से हैं वो कॉमन माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर हम लोग पढ़ लेंगे। और microbiology क्या होती है, किस तरीके से ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उस सब यहाँ पे थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। इसका इंट्रो ही पढ़ना है, बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाना है। क्लियर है बातें? तो स्टार्ट करते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। तो microbiology जैसे मैंने बताया क्या होती है microbiology. microbiology दो शब्दों से मिलकर बनी हुई है, बल्कि कहेंगे तीन। माइक्रो का मतलब क्या होता है? बहुत छोटा। To be seen with naked, naked मतलब क्या होता है? एक तरह से होगा नंगी आंखें, यानी कि हम सिर्फ अपनी आंखों से इनको नहीं देख सकते हैं, ठीक है। और बायो मतलब लाइफ और लोगोस मतलब स्टडी। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनको हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं, और बायो मतलब ऑर्गेनिज्म मतलब जिंदा है, और स्टडी, उनकी स्टडी करेंगे तो वो microbiology कहलाएगी, ठीक है। तो microbiology is the study of all living organism that are too small to be visible. Definition की बात करेंगे तो कह रहा है microbiology उन ऑर्गेनिज्म की स्टडी करना है जो कि बहुत छोटे हैं, जो कि to be visible with the naked eye, जिसको कि हम अपनी आंखों से देख सकें, वो इतने छोटे कि हम उसको देख नहीं सकते हैं, ठीक है। उनकी स्टडी करना microbiology कहलाता है। दिस इंक्लूड, इसके अंदर कौन कौन आते हैं? बैक्टीरिया, आर्किया। बेटा आर्किया बता दूं मैं, आर्किया कुछ लोग बच्चे हो सकता है कंफ्यूज हो रहे हो, आप लोगों ने आर्किया क्लास इलेवेंथ में आर्किया बैक्टीरिया करके पढ़ा होगा, तो नॉर्मली आप उसे आर्किया ही बोलते हैं। वायरसेस हैं, फंगाई हैं, प्रायॉन्स हैं, प्रोटोजोआ है and algae, collectively known as microbes. इनको हम लोग क्या बोल देते हैं? माइक्रोब्स बोल देते हैं। These microbes play a key role in nutrient cycling. अब हम सब लोगों ने देखा है कि किस तरीके से, जैसे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग की बात करूं मैं अगर, तो किस तरीके से एक और, आ, जीव जंतु या प्लांट मर जाता है तो ऑर्गेनिज्म उसे खा करके डिकम्पोज कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं ये माइक्रोब्स बहुत बड़ा की रोल प्ले करते हैं, main role in nutrient cycle. Biodegradation, biodegradation जैसे मैंने बताया, कोई जानवर मर गया तो उसे डिग्रेड कर देंगे, मिट्टी में मिला देंगे, या बायोडिटेरिएशन एक ही शब्द है, अलग अलग शब्द है, मीनिंग एक ही है। क्लाइमेट चेंज में भी इनका बहुत ज्यादा रोल रहता है। फूड स्पॉइलेज, खाने के सड़ने में भी तो पता ही है, खाना सड़ जाता है, खराब हो जाता है। The cause and control of disease, जो बीमारियां हमको होती है कौन करता है भैया? बीमारियों के लिए तो सब माइक्रोब्स ही जिम्मेदार हैं, ठीक है, उनके कारण और कंट्रोल एंड बायोटेक्नोलॉजी, है ना। क्लास ट्वेल्थ में पढ़ी होगी आप लोगों ने बायोटेक्नोलॉजी, है ना, जिसके अंदर डी जीन वीन को हम लोग काट पीट के इधर उधर कर रहे थे, तो वहां पे सबका क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का ही काम है ना। बैक्टीरिया के अंदर से प्लास्मिड को निकाल करके हम लोग काम करते थे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये हमारी क्या हो जाती है, डेफिनेशन हो जाती है microbiology की। तो क्लियर हो गया microbiology क्या है। बेटा देखो, मैं पहले बता दूं, मैं ये चैप्टर जिन बच्चों ने या जो बच्चे इलेवेंथ को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, ठीक है, या जो बच्चों ने नीट वीट की तैयारी करने के लिए मेहनत करी होगी तो उनके लिए ये पार्ट बहुत आसान लगने वाला उनको, ठीक है ना। आगे आते हैं, they can only seen by the help of microscope. हम इनको केवल और केवल माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं। ऑब्वियस ही बात है, ऑब्वियस मतलब स्पष्ट बात है ये। Micro organism is found everywhere, ये हर जगह पाए जाते हैं। इन <coughs> इन नेचर, नेचर में हर जगह होते हैं, लाइक सॉइल, मिट्टी में, पानी में, हवा में, प्लांट के सरफेस पे, पेड़ के सरफेस पे, ह्यूमन बीइंग में और एनिमल्स में, हर जगह है। हमारे बॉडी के अंदर भी तो ई कोलाई नाम का बैक्टीरिया पाया जाता है, तो ये हर जगह पाए जाते हैं, ऐसी कोई जगह नहीं जहां ये होते नहीं है। इनका साइज की बात करें तो एक नॉर्मल साइज जो 0.1 मिलीमीटर से नीचे होता है और इसी को हम लोग देख नहीं सकते अपनी आंखों से। Many micro organism live in our body, they are normally harmless. जैसे मैंने बताया हमारे पेट में कुछ अच्छे बैक्टीरिया होते हैं जो डाइजेशन वगैरह में हेल्प करते हैं, तो काफी सारे ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अगर मैं कहीं ऑर्गेनिज्म बोल दूं तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा वो। माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो हमारी बॉडी में रहते हैं और हार्मलेस है, हमको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, इवन हेल्पफुल, यहां तक कि हमारी मदद करते हैं, but under certain condition. But कुछ हालात ऐसे हैं जहां पे some micro, micro organism cause disease, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसे भी हैं जो डिजीज कॉज करते हैं, ठीक है ना। तो ये सब बातें आ रही हैं कि अच्छा ये सब माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं और इसीलिए इनको पढ़ना भी हमारे लिए जरूरी है। ये बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में आ सकता है MCQ question. Father of microbiology, बच्चा बहुत कंफ्यूज रहता है बेटा। Father of microbiology is Antony van Leeuwenhoek and father of modern microbiology is Louis Pasteur. Modern, जो मॉडर्न microbiology है उसके फादर लुइस पास्चर हैं और father of microbiology Antony van Leeuwenhoek है, ठीक है ना। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? सिर्फ सिंपल सिंपल चीजें हैं, कुछ ज्यादा टफ नहीं है इसके अंदर। अब microbiology डील्स विद, microbiology किस चीज से डील करती है, क्या है microbiology, है ना, क्या क्या बातें बताएगी। द फॉर्म, क्या रूप है, क्या स्ट्रक्चर है, कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, उनकी फिजियोलॉजी, उनके बॉडी के अंदर किस तरह से सांस लेते हैं, एक्सक्रीशन वगैरह होता है, कैसे रिएक्शंस होती है, metabolism, classification of the micro organism और उनका क्लासिफिकेशन, इन सब चीजों में डील करती है microbiology. यानी कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, द फॉर्म, किसका फॉर्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, जो ऊपर हमने देखा बैक्टीरिया, वायरस वगैरह, उनका रूप, स्ट्रक्चर, रिप्रोडक्शन, फिजियोलॉजी, इन सब के बारे में डील करेगा ये। The study of their distribution in nature, ये नेचर में किस प्रकार फैले हुए हैं, कहां कहां पे पाए जाते हैं। Their relationship to each other, उनका आपस में बैक्टीरिया का वायरस से, वायरस से बैक्टीरिया का क्या रिश्तेदारी है, एंड अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म, और दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ उनका क्या रिश्ता है, ठीक है ना। ये सब चीजें हम इसके अंदर स्टडी करते हैं microbiology के अंदर, ठीक है। Their effects on human being and on other animal and plants, हम देखते हैं microbiology के अंदर कि उसका इंसानों पर क्या असर है, दूसरे जानवरों पर क्या असर है, या पौधों पर क्या असर है।
Their ability to make physical and chemical changes in our environment, हम ये भी देखते हैं कि उनकी जो क्षमता है वो किस प्रकार हमारे एनवायरनमेंट में फिजिकल और केमिकल चेंजेस लेकर के आते हैं। Their reaction to physical and chemical agents, और वो फिजिकल या केमिकली किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। तो तमाम बातों से ये सब बातें हैं जो microbiology डील करती है, या यूँ कह लें microbiology के अंदर हम लोग स्टडी करते हैं। क्लियर है बातें? अब what are the types of micro organism, इसको हमने ऊपर भी कवर कर लिया, फिर देख लेते हैं। Bacteria, fungi, actinomycetes, algae, protozoa, nematodes, ठीक है, हेलमिन्थेस एंड वायरसेस। तो बेटा ये ध्यान रखना, ये सारे ऑर्गेनिज्म है जो कि हम लोग अपनी microbiology के अंदर स्टडी करते हैं, ठीक है। दे कैन बी सेलुलर, ये इंपॉर्टेंट, they can be cellular यानी कि सेल, जो सेल के रूप में पाए जाते हैं, और ए सेलुलर। ए सेलुलर एक ही है वायरस, वायरस का कोई सेल मतलब वायरस को सेल बोलते ही नहीं हम लोग, क्योंकि होस्ट के बाहर, अच्छा होस्ट, होस्ट मतलब जिसके अंदर वायरस अटैक कर देता है, ठीक है ना, उसको हम होस्ट कहते हैं, ठीक है। मान लो किसी इंसान के अंदर वायरस चला गया तो वो इंसान वायरस के लिए होस्ट हो जाएगा, तो होस्ट के अंदर तो वायरस जिंदा रहता है और होस्ट के बाहर अगर ऐसी जमीन पे पड़ा है तो वायरस को मरा हुआ सामान होता है ना। तो ये ए सेलुलर, इसके अंदर सेल वाले स्ट्रक्चर यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन, माइटोकॉन्ड्रिया, इस टाइप का पूरा स्ट्रक्चर नहीं पाया जाता है, इसीलिए ए सेलुलर है। बात बाकी सारे सेलुलर होते हैं। सेलुलर की बात करें, they can be divided into unicellular और मल्टी सेलुलर। अब जो सेलुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो यूनिसेलुलर सिंगल सेल भी हो सकते हैं, जैसे कि अपना बैक्टीरिया है, और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं, प्रोटोजोआ वगैरह है, निमेटोड वगैरह है, ठीक है ना। और इन्हीं को हम लोग प्रोकार्योट्स और यूकार्योट्स के रूप में भी डिवाइड कर सकते हैं। याद आया कुछ प्रोकार्योट्स और यूकार्योट्स? याद आ गया होगा कुछ कुछ, ठीक है। देखते हैं, ये थोड़ा सा स्टडी करेंगे अभी हम लोग। तो देखो आ, आगे आते हैं, टाइप्स ऑफ ब्रांचेस और स्कोप ऑफ microbiology. अगर हम बात करें टाइप्स microbiology के क्या प्रकार क्या है, उनकी ब्रांचेस क्या है या उसका स्कोप कहाँ है, तीनों का आंसर में यही आ, तीनों टाइप के क्वेश्चन के अंदर आपको यही बातें लिखनी है। तो तीनों की बात करें तो बेसिक microbiology कहलाई जाती है। बेसिक microbiology का मतलब होता है आप सीधा सीधा बैक्टीरिया को स्टडी कर रहे हैं, बैक्टीरियोलॉजी, ठीक है ना, माइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, वायरोलॉजी, वायरस को स्टडी करते हैं, प्रोटोजोआ, प्रोटोजोलॉजी, नेमेटोलॉजी, नेमेटोड्स को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। सिंपल, आप जिस ऑर्गेनिज्म को, ठीक है ना, जिस फंगस को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, जिस ऑर्गेनिज्म को आप स्टडी कर रहे हैं, आप सिंपली उसके आगे लॉजी लगा देते हैं और वो एक ब्रांच बन जाती है, सिंपल। ये तो हो गया बेसिक microbiology, जिस ऑर्गेनिज्म की आप स्टडी कर रहे हैं। Now the another one is applied microbiology. Applied का मतलब होता है बेटा माइक्रोब्स किस फील्ड में यूज हो रहे हैं, ठीक है, कहां कहां पर हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं अपने लिए, इंसानों के सुख सुविधाओं के लिए। जैसे कि बहुत छोटा सा एग्जांपल है एग्रीकल्चरल microbiology, यानी कि यहां पर हम उन माइक्रोब्स की स्टडी करते हैं जिनसे हमारी फसलें अच्छी हो सकती हैं। तो अप्लाइड का मतलब होता है, एक तरह से हम कह सकते हैं प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल मतलब कहां कहां पर इनका यूज किया जा रहा है। हम बैक्टीरिया ऊपर क्या था, बैक्टीरिया की स्टडी कर रहे हैं, नॉर्मल स्टडी कर रहे हैं। अब वो बैक्टीरिया क्या फायदा कर रहा है क्या फायदा नहीं कर रहा उससे हमें मतलब नहीं, हम नॉर्मल बैक्टीरिया को स्टडी कर रहे हैं ऊपर। लेकिन यहां पे हम देखेंगे कि अगर क्या कोई बैक्टीरिया ऐसा है जो फसलें हमारी अच्छी करता है, तो आप सबको इसका आंसर पता है कौन सा बैक्टीरिया है, राइजोबियम बैक्टीरिया, याद आया है ना। तो हम उसकी स्टडी करेंगे। तो अब ये क्या हो गया, हम लोग अप्लाइड कहीं पर लागू करेंगे इसको, उस स्टडी को। तो क्या हो गया, agriculture microbiology, it is a study of relationship of micro organism and crops. Micro organism का और फसलों का आपस में क्या रिश्ता है, with emphasis on the control of the plant disease. और जोर हमारा किस बात पे रहेगा कि किस तरीके से हम लोग इन माइक्रोब्स की हेल्प से प्लांट की डिजीज को रोकें, या जो माइक्रोब्स प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं उनको हम कैसे रोकेंगे और किस प्रकार फसलों की पैदावार को बढ़ाएंगे। हमारा उद्देश्य क्या रहेगा, कोई माइक्रोब्स हेल्प कर सकता है पैदावार बढ़ाने में तो उसकी हेल्प ले लेंगे हम लोग, या कोई माइक्रोब्स जो प्लांट के अंदर डिजीज कॉज करता है तो हम उसको कैसे उस डिजीज को खत्म करेंगे, कैसे उस माइक्रोब्स को मारेंगे, वो हमारा क्या होगा, पढ़ने का विषय हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? अब इसी तरह एक्वेटिक, एक्वेटिक मतलब पानी। Aquatic microbiology is the study of micro organism and their activity in fresh and marine water. तो एक्वेटिक का मतलब क्या हो गया, हम लोग ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को स्टडी कर रहे हैं और उनकी एक्टिविटी को स्टडी कर रहे हैं जो फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर मतलब नदी है, झरने हैं, ठीक है, झीलें हैं, और मरीन वाटर और समुद्र में पाए जाने वाले, दोनों जगह अलग अलग तरह के, अ, माइक्रोब्स पाए जाते हैं। ठीक है, कौन कौन आ गया इसमें, झीलें आ गई, नदियां आ गई, बेज आ गया, एस्चुअरीज आ गई, सी समुद्र आ गया। ठीक है, it is also includes water purification, microbiological examination and biological degradation of waste. अब एक्वेटिक के अंदर हम लोग ये चीजें पढ़ते हैं कि पानी को किस तरह से प्यूरिफाई किया जाता है। जैसे कि हम लोगों को एक चीज पता है, हम लोग बोलते हैं कि गंगा का पानी कभी गंदा नहीं होता है। क्यों गंदा नहीं होता, आप सबको रीजन पता है? पता है रीजन? कौन इसके लिए जिम्मेदार है? कौन जिम्मेदार है? माइक्रोब्स। आंसर कमेंट करना, कौन सा माइक्रोब जिम्मेदार है। ठीक है, वाटर प्यूरिफिकेशन, गंगा का पानी सड़ता नहीं है या खराब नहीं होता, कौन सा माइक्रोब जिंदा है? आप लोग कमेंट करेंगे इसको, ठीक है ना।
सबको पता होगा बेटा, मुझे पता है इसलिए बता रहा हूँ, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, आज सबको पता होता है ये चीज़, साइंटिफिक चीज़ है। माइक्रोबायोलॉजिकल एग्जामिनेशन, हम माइक्रोब्स की एग्जामिनेशन करते हैं, और बायोलॉजिकल डिग्रेडेशन ऑफ वेस्ट, और किस प्रकार पानी के अंदर कोई वेस्ट है, देखो ये वाला पार्ट आता है, गंगा में कितना भी गंदगी डाल दो तो माइक्रोब्स से खा डालते हैं, तो किस तरह से वो डिग्रेड, वेस्ट को डिग्रेड करते हैं, तोड़ देते हैं, खत्म कर देते हैं, वो भी स्टडी होती है इसके अंदर। एयर microbiology, एयर का मतलब समझ में आ गया, तो बेटा यहाँ पे सीधा सीधा हेडिंग से ही समझ में आ रहा है कि हम कहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं। It deals with the role of aerospora. Aerospora मतलब हवा में पाए जाने वाले स्पोर्स, माइक्रोब्स के जो स्पोर्स होते हैं ना, वो जो हवा में पाए जाते हैं, उसका रोल क्या है in contamination and spoilage of food. जैसे कि हम लोग खाना खुला रख देते हैं तो खराब कैसे हो जाता है, उसके अंदर बैक्टीरिया वायरस आ कहाँ से गया, वायरस नहीं आ गया सॉरी, बैक्टीरिया आ गया या फंगस आ गई, कहाँ से आ गई, वो आसपास में है हमारे। मैं इस समय पढ़ा रहा हूँ, मेरे आसपास खूब सारे स्पोर्स हैं। स्पोर्ट्स मतलब समझ रहे हो, महीन महीन से जो स्पोर्ट्स होते हैं जो ग्रो करके पूरे फंगस में बदल जाएँगे, वो स्पोर्ट्स हर समय हमारे क्या रहते हैं, खाने में, जैसे खुला खाना रखा तो उसमें भी चले जाते हैं, लेकिन हमारा खाना वो गर्म होता है, उसको एक खास टेम्परेचर चाहिए होता है और कुछ समय चाहिए होता है, तब जा करके वो ग्रो कर पाता है और खाने को सड़ाएगा। ठीक है, हम बहुत सारे खा भी लेते हैं लेकिन हमारी बॉडी उन्हें खत्म कर देती है। एक्सपेरिमेंट किया होगा बचपन में, खुली एक ब्रेड को हल्का गीला कर दो, घर पे करके देख लेना, और ऐसे खुला रख दो, कल तक उसके ऊपर फंगस लग जाएगी, क्योंकि फंगस को माहौल मिल गया, ब्रेड के अंदर ब्रेड होती है और पानी मिल गया, मॉइस्चर मिल गया, तो ग्रो कर जाएगी। ठीक है ना, तो उसी की बात कर रहा है। It deals with the role of aerospora in contamination and spoilage of food. Aerospora मतलब जो स्पोर्स हैं वो किस प्रकार कंटेमिनेट करते हैं, दूषित करते हैं और खाने को खराब करते हैं। It also deal with the spreading of plant and animal disease through air. और साथ साथ में एयर microbiology के अंदर हम ये भी देखते हैं कि किस प्रकार हवा के थ्रू प्लांट और एनिमल डिजीज फैलती है। क्लियर है? डेयरी, डेयरी मतलब डेयरी दूध, ठीक है ना, तो dairy microbiology, the study of micro organism that are associated with milk and milk product. हम सबको पता है चीज वगैरह जो होता है या कर्ड दही वगैरह होता है, किसकी वजह से होता है, माइक्रोब्स की वजह से बनते हैं। तो मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट के बनने के लिए जो जो माइक्रोब्स की स्टडी की जाती है वो डेयरी microbiology के अंदर काउंट की जाती है, उसको हम डेयरी microbiology कहते हैं। In milk micro organism play a vital role in production of many product, है ना, चीज बनाते हैं, वो देखा है टॉम एंड जेरी वाला चीज जो होता है वो माइक्रोब की हेल्प से बनता है, दही बनाते हैं तो पनीर बनाते हैं, तो ये सब चीजें क्या है, माइक्रोब्स की हेल्प से होती हैं। Industrial microbiology, it is the study of industrially useful micro organism in the production of alcoholic beverages. हम सबको पता है जो अल्कोहल वगैरह होता है वो ईस्ट को, ईस्ट क्या करता है, फर्मेंट होता है, फर्मेंटेशन करता है, जिसकी वजह से अल्कोहल बनता है ना। ईस्ट जो होता है गेहूँ को या जो भी चीज है उसको सड़ाता है, और सड़ने के बाद जो प्रोडक्ट निकल के आता है वो इथेनॉल होता है।
अल्कोहल होता है, ठीक है ना। तो production of alcoholic beverages, vitamin, amino acids, enzyme, antibiotic, antibiotic का प्रोडक्शन भी हम लोग यीस्ट वगैरह से करते हैं, एंड ड्रग्स। तो इंडस्ट्री में हम लोग जहां जहां माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से ये सारे काम करते हैं तो वहां पर वो कहलाता है industrial microbiology. It also include fermentation technique, fermentation मैंने बताया सड़ाना, ठीक है ना, for the production of different compound. बहुत सारे कंपाउंड ऐसे हैं जो, अ, सड़ा गला करके बनाए जाते हैं और सड़ाने गलाने में माइक्रोब्स का हेल्प होता है। फूड microbiology खाने के लिए, it deals with the interaction of microorganism and food in relation to the food processing and food spoilage, food borne disease. तो यहाँ पे हम देखते हैं किस प्रकार खाने, कोई अगर खाना, जैसे कि हम लोग जो ब्रेड वगैरह बनाते हैं, कई बार क्या होता है, जैसे इडली वगैरह बनाते हैं, इडली रात भर रख देते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, बैक्टीरिया पनपता है, तो वो उसको थोड़ा सा फर्मेंट कर देता है। तो फूड प्रोसेसिंग हो गया, खाना का सड़ाना हो गया, फूड से फैलने वाली बीमारियां हो गई, देयर प्रिवेंशन, उनको कैसे रोका जाए, और it include the preparation and preservation of food product, और किस प्रकार हम खाने को लंबा प्रिजर्व कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए भी हम क्या पढ़ेंगे, माइक्रोब्स पढ़ेंगे, कौन सा माइक्रोब सड़ा देता है, कौन सा माइक्रोब्स किसके अंदर पनपता है, उसी हिसाब से हम अपना प्रिजर्वेटिव डाल देते हैं। तो प्रिजर्वेटिव खाने को फिर लंबे समय तक क्या करता है, पैकेट वाला जो फूड होता है वो लंबे समय तक फिर खराब नहीं होता। तो यही सब चीजें फूड microbiology के अंदर पढ़ी जाती हैं। Medical microbiology, it deals with the study of, medical में क्या होगा, कॉजेटिव एजेंट, कौन सा इन्फेक्शन डिजीज है, कौन सा इन्फेक्शन हो रहा है, बीमारी हो रही है, उसका एजेंट कौन है, ठीक है ना, ह्यूमंस के अंदर। Medical microbiology has a close link with other discipline. Medical microbiology का दूसरी डिसिप्लिन है, दूसरी ब्रांचेस के साथ भी काफी कनेक्शन है। कैसे, जैसे कि pathology, clinical medicine, pharmacology and therapeutic. तो हर जगह माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल होने वाला है, तो इसीलिए मेडिकल microbiology का इन सब ब्रांचेस के साथ भी क्या है, कनेक्शन है। नाउ फार्मास्यूटिकल microbiology, यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, दवाइयां बनाएंगे इनकी हेल्प से। It deals with the study of microorganism which are responsible for the production of antibiotic, enzymes, vaccines, vitamins and other pharmaceutical substance. तो कहीं ना कहीं फार्मास्यूटिकल microbiology क्या है, एक तरह की इंडस्ट्री है, लेकिन जो, आ, इंडस्ट्रियल microbiology थी वहां पे हर प्रकार का चीज काउंट हो रही थी। फार्मास्यूटिकल में microbiology में हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्या देखेंगे, अपना दवाइयों से संबंधित चीजों को ही काउंट करेंगे, ठीक है ना। It also include the method of sterilization. Sterilization मतलब मैंने बताया था किस प्रकार किसी चीज को स्टरलाइज कर दें कि उसके अंदर सारा का सारा कीटाणु खत्म हो जाए, मर जाए। एंड डिसइंफेक्शन, किस तरह से किसी चीज को डिसइंफेक्ट कर दिया जाए या कर सकते हैं। डिसइंफेक्ट करने के लिए हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारना पड़ेगा और मारने के लिए ऑब्वियसली बात है हमको उनको स्टडी करना पड़ेगा। माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्टिंग ऑफ फार्मास्यूटिकल्स, कोई फार्मास्यूटिकल अगर हमारा तैयार हो गया तो उसके अंदर माइक्रोब्स है या नहीं है, ये भी चीज हमको किसके अंदर करेंगे हम लोग, फार्मास्यूटिकल microbiology का ही पार्ट कहलाएगा ये।
स्टेराइल प्रोडक्ट प्रिपरेशन किस प्रकार किया जाता है, स्टेराइल प्रोडक्शन हमने किया था, स्टेराइल प्रिपरेशन में किया था कि किस प्रकार उसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम हटाएँगे तो वो sterile product preparation and diagnosis of disease and treatment, ये सारी चीजें के अंदर माइक्रोब्स जुड़े हुए हैं और ये फार्मास्यूटिकल के अंदर आते हैं, तो क्या बन गया, pharmaceutical microbiology. Textile microbiology, textile मतलब कपड़ों का जो फैक्ट्री वगैरह होती है। That branch of industrial microbiology concern with the textile material, है ना, दैट ब्रांच, यहाँ पर हम उस इंडस्ट्रियल microbiology की बात कर रहे हैं जहाँ पे कपड़ों से संबंधित चीजें हैं, जुड़ी हुई हैं। क्या क्या है, जैसे most of the micro organism on textile, the fungi, actinomycetes and bacteria, ये तीन माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री, कपड़ों की इंडस्ट्री में काम में आते हैं, ठीक है। ये ओरिजिनेट होते हैं from air, soil and water से। Some of the micro organism are harmful to either the fibres और द कंज्यूमर। तो ये तीन जो हैं इनमें कुछ तो फाइबर जो होता है उसके रेशे के लिए फायदेमंद होता है और कुछ कंज्यूमर। अब जब उस कपड़े को हम लोग पहनेंगे तो उस कपड़े को फंगस, बैक्टीरिया, वायरस तो नहीं लग रहा है, तो कंज्यूमर के लिए हार्मफुल होता है, तो वो स्टडी की जाती है टेक्सटाइल microbiology के अंदर। Environmental microbiology, environmental microbiology is the study of how microbes interact with the environment. Simple, एक माइक्रोब्स हमारे एनवायरमेंट में किस तरीके से रह रहा है, क्या-क्या उसकी जरूरतें हैं, किस तरह से एनवायरमेंट के साथ एक तरह से इंटरेक्ट कर रहा है, ठीक है, एंड ईच अदर, और एक दूसरे के साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहा है, including their effect on the landscape. Plus जहां पे माइक्रोब्स है तो वहां पे जमीन पर उसका क्या असर है। The spread of virus and bacteria, environment के अंदर किस प्रकार बैक्टीरिया वायरस फैल रहा है। The distribution of algae, algae कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो रखा है, fungi and parasitical organism and the associated implication for human health and the environment. तो किस प्रकार से ये ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट से जुड़े हुए हैं। तो माइक्रोब्स कहीं ना कहीं कुछ चीजें लिंकअप मिलेंगी बेटा, कुछ चीजें क्या मिलेंगी एक दूसरे के अंदर लिंकअप से दिखाई पड़ेंगी, बट ये हेडिंग हमारे पास अलग-अलग आती हैं। एनवायरनमेंट के अंदर ऑब्वियसली बात है, हम हर प्रकार से किस प्रकार से एनवायरनमेंट, अ, के अंदर चीजें हो रही हैं माइक्रोब्स को लेकर के, उनका डिजीज का फैलना या उनका रहना, वो सारी चीजें हम लोग एनवायरमेंटल microbiology के अंदर पढ़ते हैं। फिर एक ब्रांच है एक्सो microbiology, इसको हम एस्ट्रो microbiology भी कहते हैं, ऑल्सो कॉल्ड एक्सो microbiology, ठीक है ना। Is the study of micro organism in space और अंडर स्पेस कंडीशन। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, देखो ये चीज है ना कि हम, हम लोगों का मानना है कि दूसरे ग्रहों पर क्या है माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं, आ, क्या कहते हैं, ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं माइक्रोब्स जो अगर हमारे इस अर्थ पे आ जाएं तो वो फैल जाएंगे बुरी तरीके से और अर्थ खत्म हो जाएगी, ऐसा मानना है, ठीक है ना। तो वहां पर वो किस तरह सर्वाइव कर रहे हैं, वहां पे ना पानी है ना हवा है, तब भी वो वहां पे जिंदा है। तो वो सब की स्टडी करना क्या कहलाता है, एक्सो microbiology कहलाता है, ठीक है। तो चाहे ऊपर याद कर लो या ऐसे देख लो, microbiology की अगर हम बात करें ठीक है, तो दो बेसिक रिसर्च microbiology और अप्लाइड microbiology तोड़ लिया इसको बाय काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म, तो bacteriology, phycology, mycology, protozoology, parasitology, virology. By process microbial metabolism, किस तरह से उनके अंदर मेटाबॉलिज्म हो रहा है, उनके जेनेटिक्स क्या है, इकोलॉजी क्या है। इन रिलेशन टू डिजीज की बात करें तो इम्यूनोलॉजी हो जाएगा, एपिडेमियोलॉजी हो जाएगा, स्प्रेड पूरी पॉपुलेशन में कितना स्प्रेड है, और एटियोलॉजी कारण कॉज हो गया। अप्लाइड की बात करें तो disease related, infection control, chemotherapy किस तरह से कंट्रोल किया जाएगा, एनवायरमेंटल microbiology और इंडस्ट्रियल की बात करें तो फूड, फार्मास्यूटिकल, जेनेटिक, तीनों चीजें आ जाएंगी इसके अंदर। फूड microbiology आ गई, फा-, फार्मास्यूटिकल microbiology आ गई और जेनेटिक इंजीनियरिंग आ गई, ये हमारी इंडस्ट्री के अंदर आ गई। ठीक है, तो इस तरह से भी एक चार्ट बना सकते हो। ये तुम्हारा टाइप्स हो चाहे स्कोप हो, सबके अंदर आंसर हमारा ये सेम आएगा। क्लियर है? ज्यादा टफ नहीं है, सिर्फ एक बार पढ़ लेना है, दिमाग में चीजों को सेट कर लेना है, उसके अलावा और कुछ नहीं है। Okay, now common micro organism in microbiology. अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो हमारे इंटरेस्ट के हैं, हमारे मतलब के हैं। ठीक है, क्योंकि हमको ज़्यादातर किसके रिगार्डिंग में रखनी है अपनी चीज़ों को, अपने फार्मेसी के अकॉर्डिंग इर्द गिर्द घुमाना है चीज़ों को। ठीक है ना, तो कह रहा है micro organism are found in each of the three domain. Micro organism तीन डोमेन या तीन जगह पे हम उसको डिवाइड कर सकते हैं। आर्किया, आर्किया है प्रिमिटिव बैक्टीरिया बोल देते हैं, सबसे ओल्डेस्ट बैक्टीरिया से भी पहले, तो हम इसे आर्किया बोल सकते हैं और बैक्टीरिया बोल सकते हैं। ये दोनों क्या हैं, प्रोकार्योट्स के अंदर आते हैं। क्या होते हैं प्रोकार्योट्स? फटाफट कमेंट करो, प्रोकार्योट्स क्या होते हैं? प्रोकार्योट्स जिसके अंदर ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है, या क्या नहीं होता है, ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है, या पड़ा होगा जो, अ, डीएनए मटेरियल है वो एक इंक्लोज नहीं होता है न्यूक्लियर वॉल के अंदर। जैसे हमारे सेल के अंदर, हमारा ह्यूमन सेल होता है, उसके अंदर एक न्यूक्लियस की वॉल होती है, उसके अंदर सारा जेनेटिक मटेरियल पड़ा होता है। लेकिन बैक्टीरिया के अंदर क्या है, फैला पड़ा है ऐसा, है ना, कोई भी इस तरह की वॉल नहीं है न्यूक्लियस की, जैसे ये वॉल है न्यूक्लियस की। क्लियर है? तो प्रोकार्योट्स के अंदर ये दोनों आते हैं। एंड फाइनली एक आता है यूकार्यो। यूकार्यो के अंदर सब कुछ है। ठीक है, तो यूकार्यो की अगर मैं बात कर लूं तो देखो जरा यहां पर प्रोकार्योटिक और यूकार्योटिक। ठीक है, प्रोकार्योट्स के अंदर मोनरा आते हैं, जिसको हम बैक्टीरिया कह लो या आर्किया। मोनरा के अंदर हम लोग इस तरह से कर सकते हैं बैक्टीरिया और आर्किया। फिर यूकार्योट्स यानी कि कौन से हो गए जिनके अंदर ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है, प्रॉपर न्यूक्लियस होता है। इसके अंदर यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर के तौर पे हम डिवाइड कर सकते हैं। यूनिसेलुलर के अंदर कौन आते हैं, प्रोटिस्टा। मल्टीसेलुलर के अंदर दो कैटेगरी आ सकते हैं, with cell wall, without cell wall. Without cell wall में एनिमल्स आते हैं केवल, और सेल वॉल के अंदर प्लांटे और फंजाई आते हैं। प्लांटे कैसे हैं, फोटो ऑटोट्रॉफिक है, और फंजाई कैसा है, हेटेरोट्रॉफिक, यानी कि दूसरे के ऊपर डिपेंड होता है। फोटो ऑटोट्रॉफिक का मतलब जो अपना खाना खुद बना ले, हेटेरोट्रॉफ का मतलब जो खाने के लिए दूसरे पर डिपेंड है। क्लियर है? तो ये एक ऑर्गेनिज्म का आप क्लासिफाई कर सकते हो।
कि हमारे जो ऑर्गेनिज्म हमारे स्टडी करनी है जिन ऑर्गेनिज्म की, वो इस तरीके से कैटेगराइज हैं, ठीक है। आओ देखें तो क्या कह रहा है ये, microbes within the domain bacteria and archaea. कह रहा है वो माइक्रोब जो बैक्टीरिया एंड आर्के के अंदर आते हैं आर ऑल प्रोकार्योट, तो सबके सब क्या है, प्रोकार्योट्स हैं। देयर सेल्स लैक न्यूक्लियस, उनके अंदर न्यूक्लियस नहीं होता है। हम न्यूक्लियस किसे कहते हैं? जब हमारा जेनेटिक मटेरियल एक प्रॉपर है ना वॉल के अंदर कैद होता है तो इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस बोल देते हैं, ठीक है ना। इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोल देते हैं, न्यूक्लियस बोल देते हैं। और अगर ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है तो फिर हम इसको न्यूक्लियस नहीं बोलते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया के अंदर होता है। तो ये वही बात बोल दी इसने। Whereas microbes in the domain, domain मतलब जो यूकारियो के अंदर आते हैं, आर यूकारियोट्स, ठीक है, their cells have a nucleus, उनके सेल में क्या है, न्यूक्लियस है। Some micro organism such as viruses, कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जैसे कि वायरस, वायरस ही अकेला और कोई नहीं है, do not fall within any of the three domain, वो इन तीनों में से किसी डोमेन में नहीं आता है, ठीक है ना, वो अलग ही है, ए सेलुलर है वो, और सबसे खतरनाक है वो, ठीक है। अब इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो कॉमन माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या उनके बारे में जब क्वेश्चन अगर आता है तो तीन चार बातें हर एक डोमेन के बारे में आप लिख सकते हैं। जैसे कि ये अपना क्या है, प्रोकार्योट्स है, प्रोटिसिस्ट है यानी कि प्रोटिस्टा आ गया, फंजाई आ गया, ठीक है। तो ये याद करने वाली चीजें आपने पहले भी याद करी होंगी, प्लांट किंगडम आ गया, एनिमल किंगडम आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या क्या दे दोगे, ये मेन मेन पॉइंट दे देने केवल। Cell structure, unicelled prokaryotes, nutrition absorptive और फोटोसिंथेटिक, यानी कि एब्जॉर्प्टिव एक तरह से जो बैक्टीरिया होते हैं वो पैथोजेनिक भी होते हैं, दूसरे के ऊपर भी डिपेंड रहते हैं, और फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया भी होते हैं जो खुद खाना बना लेते हैं, ठीक है। तो फोटोसिंथेटिक और एब्जॉर्प्टिव। मूवमेंट की बात करें तो फ्लाजिला, फ्लाजिला किसका बना होता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना होता है। रिप्रोडक्शन की बात करें तो एसेक्सुअल है। एग्जाम्पल की बात करें bacteria, cyanobacteria, blue green algae, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, चार से पांच बातें हर एक के बारे में लिख सकते हो। ये क्या है, यूनिसेल्ड यूकारियोट्स हैं। न्यूट्रिशन कैसा है, एब्जॉर्प्टिव और फोटोसिंथेटिक, यानी कि ये खुद से भी खाना बना सकते हैं। प्रोटिस्टा के अंदर यूग्लेना आता है जो खुद खाना बना लेता है अपना, और एब्जॉर्प्टिव पैथोजेनिक भी हो सकते हैं, दूसरों के ऊपर डिपेंड भी रह सकते हैं। मूवमेंट बाय फ्लाजला, सीलिया और स्ट्रीमिंग। फ्लाजला पता है ना, फ्लाजला क्या होता है, इस टाइप से ऐसे ऐसा रहता है, लंबा सा निकला रहता है, ये फ्लाजला होता है। ये छोटे छोटे निकले रहते हैं, ये सीलिया होते हैं, याद आया, ठीक है। Reproduction both sexual and asexual, इसके अंदर दोनों प्रकार से, सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों प्रकार से रिप्रोडक्शन होता है। फाइटोप्लैंक्टन और जू प्लैंक्टन छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, प्लांट और एनिमल वाले जो पानी के अंदर पाए जाते हैं, उसको प्रोटिसिस्ट के अंदर आते हैं। इसका एक नाम है प्रोटोक्टिस्ट भी कहते हैं इसको। Then fungi multi cell eukaryotes हैं, काइटिनियस सेल वाले मार्क करेंगे। इनकी सेल वॉल के अंदर एक खास तरह का स्ट्रक्चर पाया जाता है, काइटिन। जैसे प्लांट के सेल वॉल में सेलुलोज पाया जाता है, इसके सेल के स्ट्रक्चर में काइटिन पाया जाता है, तो काइटिनियस सेल वॉल कहा जाता है। न्यूट्रिशन ये भी क्या है, हेटेरोट्रॉफिक है, एब्जॉर्प्टिव है और सेप्रोबोइक है, ठीक है, सेप्रोफाइटिक कह सकते हैं इसे। यहां पर फोटोसिंथेटिक नहीं है, ध्यान रखना। अभी तक हमने यहां पढ़ा फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक, यहां पर फोटोसिंथेटिक नहीं है, ये टोटली दूसरे पर डिपेंड रहता है। मूवमेंट, ये नॉन मोटाइल होते हैं, मूव नहीं कर सकते हैं। रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों प्रकार से होता है। ईस्ट की बात करें, और सॉरी एग्जांपल की बात करें तो ईस्ट इकलौता है जो क्या है, इसके अंदर आने के बावजूद कैसा है, यूनिसेलुलर है। माउल्ड्स और मशरूम ये इसके एग्जाम्पल में आ गए, ठीक है ना। तो ध्यान रखेंगे ईस्ट इकलौता ऐसा है जो फंजाई जो कि मल्टीसेलुलर की कैटेगरी में आता है लेकिन यूनिसेलुलर है। प्लांट के बारे में सबको पता है, सेलुलोज होती है इसकी सेल वॉल में, प्रेजेंस ऑफ प्लास्टिड होता है, न्यूट्रिशन ऑटोट्रॉफिक का खुद ही खाना बना लेते हैं, मूव नहीं करते हैं, एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों तरीके से रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। Algae, bryophyta, ferns, gymnosperm, multicelled eukaryotes, ये सब क्या है, मल्टीसेल्ड यूकारियोट्स हैं। एनिमल के बारे में सबको पता है, without cell wall and plastid, इसके अंदर सेल वॉल और प्लास्टिड नहीं होती है। प्लास्टिड पता है ना बेटा, अब यहाँ डिटेल में नहीं जा रहे सेल के स्ट्रक्चर में। न्यूट्रिशन हेटेरोट्रॉफिक है, दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, हाईली मोटाइल है, हम सब मूव कर सकते हैं। Reproduction both asexual and sexual. Higher organism जो है, हायर मतलब आ, कुत्ते, बिल्ली, इंसान, ये सब कैसे हैं, सेक्सुअली एक्टिव हैं। और जो लोअर ऑर्गेनिज्म होते हैं वो एसेक्सुअल होते हैं, ठीक है, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। Example sponges, invertebrate, vertebrate, multicell और यूकारियोट्स। तो एक तरह का फाइव किंगडम जो है आपके, यहाँ पर एक छोटा सा रिवीजन है उसका, और कुछ नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, कॉमन माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन microbiology. तो ये किंगडम में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो पांचों किंगडम के अंदर ये मौजूद है, ठीक है, तो हमें इसको समझना है। चलें आगे। अब यहाँ पर एक चीज और आती है कई बार कि भैया प्रोकार्योट्स और यूकार्योट्स का डिफरेंस जो हम लोगों ने क्लास इलेवन में पढ़ा है, फटाफट इसको देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो प्रोकार्योट्स के अंदर क्या रहता है, सर्कुलर डीएनए होता है साइटोसॉल के अंदर, यानी कि यहाँ पे न्यूक्लियस नहीं है। लीनियर डीएनए होता है न्यूक्लियस के अंदर, सर्कुलर मतलब इस तरह से घुमा पड़ा हुआ रहेगा, ठीक है ना। नाउ कोई भी सेल ऑर्गेनेल नहीं है एक्सेप्ट राइबोसोम, कोई भी सेल ऑर्गेनेल नहीं है एक्सेप्ट राइबोसोम, ठीक है, यहां लिख देता हूं, केवल इसके अंदर क्या पाया जाता है, राइबोसोम पाया जाता है। इनके अंदर सेवरल मेम्ब्रेन बाउंड सेल सब पाई जाती हैं यूकार्योट्स के अंदर। Nucleoid not membrane bound, nucleoid का मतलब यहां पर जो इसके अंदर का मेन न्यूक्लियस है जो बता रहा था मैं, बैक्टीरिया सपोज, तो उसके अंदर अभी देखेंगे डायग्राम भी आएगा। इस तरह जो क्रोमोसोम फैला रहता है इसके अंदर, इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, न्यूक्लियस ना बोल करके हम इसको क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर। ये जितने हिस्से में फैला हुआ है उस हिस्से को हम लोग क्या बोल देते हैं, न्यूक्लियर बोल देते हैं, क्योंकि इसके ये मेम्ब्रेन बाउंड तो होता नहीं है, इसके ऊपर मेम्ब्रेन नहीं होती है, तो इसको हम न्यूक्लियर बोल देते हैं। यहाँ पर न्यूक्लियस बोला जाता है क्योंकि ये मेम्ब्रेन बाउंड है, ठीक है। सिंगल क्रोमोसोम होता है, यहाँ सेवरल क्रोमोसोम होते हैं, या एक ही क्रोमोसोम होता है, एक ही पूरे में ऐसे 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 करके रहेगा। लेकिन यूकार्योट्स की बात करें तो कितने होते हैं सब में अलग अलग, जैसे हमारे अंदर 42 हैं, सॉरी 23 पेयर 46 है, ठीक है। तो यहाँ पे सेवरल क्रोमोसोम हो सकते हैं। Plasma membrane typically lack receptors. जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, अगर सेल मेम्ब्रेन आपको याद हो, क्या याद हो, सेल मेम्ब्रेन जो हम लोगों ने पढ़ा है किसमें, जैसे एच ए पी वगैरह में पढ़ रखा होगा, तो सेल मेम्ब्रेन में क्या होते हैं, रिसेप्टर्स होते हैं। यहाँ पर रिसेप्टर्स नहीं है, lacks plasma membrane with receptors, ठीक है। स्टेरॉल और कार्बोहाइड्रेट्स के रिसेप्टर्स होते हैं। केमिकली कॉम्प्लेक्स सेल वॉल, ठीक है, इसका जो सेल वॉल होता है काफी कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। इसके अंदर पेप्टाइडोग्लाइकन नाम का एक केमिकल होता है, मार्क करेंगे वन मार्क क्वेश्चन के लिए इसको। केमिकली सिंपल, इसका सेल वॉल सिंपल होता है, सेलुलोज का बना होता है प्लांट के अंदर, काइटिन का बना होता है फंजाई के अंदर। यानी कि फंजाई के अंदर जो सेल वॉल होती है वो कैसी है, फंजाई के अंदर जो सेल वॉल है उसमें काइटिन पाया जाता है और प्लांट के अंदर जो सेल वॉल है उसमें सेलुलोज पाया जाता है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। DNA transcription and mRNA transcription occur simultaneously in cytosol. अगर ट्रांसक्रिप्शन की बात की जाए, ट्रांसक्रिप्शन का वर्ड थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है लगे तुम्हें। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब क्या होता है? ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है? डीएनए के ऊपर आरएनए का बनना और आरएनए के ऊपर प्रोटीन का बनना। यहाँ पे दोनों काम एक साथ होते हैं। डीएनए से आरएनए बन रहा होता है, उसी समय आरएनए के ऊपर प्रोटीन बन रही होती है। लेकिन यहाँ पे डीएनए ट्रांसक्रिप्शन होता है न्यूक्लियस के अंदर और फिर आरएनए ट्रांसलेशन होता है साइटोसॉल के अंदर। दोनों अलग अलग टाइम पर होती हैं और डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन न्यूक्लियस के अंदर होता है और ट्रांसलेशन होता है साइटोसॉल में। यानी कि प्रोटीन जो बनती है वो हमारे साइटोप्लाज्म में बन रही है और आरएनए जो बनता है डीएनए के ऊपर वो न्यूक्लियस के अंदर बन रहा है। क्लियर है बातें? फ्लैजेलम अगर मौजूद है तो सिंपल होगा, बिल्ड फ्रॉम टू प्रोटीन। ये सिंपल होता है, दो प्रोटीन से बना होता है। फ्लैजेलम अगर मौजूद है कॉम्प्लेक्स होता है, बिल्ड फ्रॉम माइक्रोट्यूब्यूल नाम के प्रोटीन से बना होता है, माइक्रोट्यूब्यूल के स्ट्रक्चर से बना होता है। May have pili and fimbriae. Pili and fimbriae ये एक तरह के इनके स्ट्रक्चर के ऊपर, जैसे देखा होगा ये इस टाइप से स्ट्रक्चर, ठीक है, इस टाइप से स्ट्रक्चर रहता है, इसे पाइली एक तरह से इसको हम लोग आ, कहते हैं कि जिस समय कुछ बैक्टीरिया सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, थोड़ा सा अलग टॉपिक हो जाएगा, यहाँ डिटेल में नहीं जा रहा, तो पाइली की हेल्प से करते हैं, अपना डीएनए ट्रांसफर करते हैं। और फिम्ब्रे इनके ऊपर एक तरह से मान के चलो कि हल्के हल्के ये पार्ट से निकले रहते हैं, उसको हम लोग फिम्ब्रे कहते हैं, ठीक है। मे हैव सीलिया, यहाँ पर क्या मौजूद है, सीलिया मौजूद होता है। इसका जीनोम कैसा है, हैप्लॉइड एन, यहाँ पे कैसा है, diploid, more than one copy of each gene. इसके अंदर प्लास्मिड होता है। प्लास्मिड क्या होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर। अगर मैं उसकी बात करूं बैक्टीरिया की बात करूं अगर मैं तो ये देखो, ये बैक्टीरिया है, ये इसका मेन क्रोमोसोम हो गया, जेनेटिक मटेरियल हो गया, ये क्या हो गया, जेनेटिक मटेरियल हो गया। इसके अलावा एक सर्कुलर और पार्ट पड़ा होता है, ठीक है, प्लास्मिड, जिसको कि हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग बायोटेक्नोलॉजी में यूज करते हैं। ये क्या है, प्लास्मिड। तो इसी प्लास्मिड को हम लोग कई बार एक नाम देते हैं extra chromosomal, extra chromosomal. Extra chromosomal का मतलब क्या हो गया, क्रोमोसोम से अलग वाला, अलग है ये, इसके अंदर भी डीएनए और जीन्स पाए जाते हैं, इसके अंदर भी जीन्स होते हैं, ठीक है ना। तो प्लास्मिड हमारा कहां इस्तेमाल होता है, मेनली बायोटेक्नोलॉजी में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है इसका। अरे क्या बात भाई, आज स्पेलिंग बड़ी गड़बड़ हो रही है, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। तो प्लास्मिड यहां पे नहीं होता है, ठीक है, मार्क करेंगे इस बात को, यहां पर नहीं है प्लास्मिड, नॉट कॉमन, यहां मौजूद है। कॉम्पैक्ट जीनोम होता है, लिटिल रिपीटेटिव डीएनए, यानी डीएनए बार बार रिपीट नहीं होता। Usually large number of non coding and repetitive DNA. अगर किसी को थोड़ा बहुत याद हो उस डीएनए के बारे में तो बहुत सारा है ना, ए ए ए ए ए करके रिपीटेटिव डीएनए, डीएनए जो रिपीट होता है बार बार, वो यहाँ पे काफी ज्यादा मात्रा में होता है, यहाँ पर ऐसा नहीं है। मे हैव ग्लाइकोकैलिक्स कवर, एक कवरिंग होती है जो ग्लाइकोकैलिक्स की होती है, वो पाई जाएगी। Glycocalyx only if no cell wall, अगर सेल वॉल नहीं है तो ही ग्लाइकोकैलिक्स पाया जाएगा। यहां पर क्या है, राइबोसोम जो मैंने ऊपर बता दिया, तो यहां पर क्या है, राइबोसोम पाए जाते हैं और ये कैसे होते हैं, सेवेंटी एस, ठीक है। लार्ज राइबोसोम इन साइटोसॉल, तो साइटोसॉल के अंदर लार्ज राइबोसोम होते हैं और ये कितने होते हैं, साइज इसका एट्टी एस होता है। No histones in chromosome, chromosome के अंदर हिस्टोन नाम का प्रोटीन नहीं पाया जाता है। डीएनए वाउंड अराउंड हिस्टोन, जो डीएनए बंधा हुआ होता है ना, रैपिंग ऑफ डीएनए पार्ट पड़ा हुआ क्लास ट्वेल्थ के अंदर, तो वो हिस्टोन नाम के प्रोटीन के आसपास रैप हुआ पड़ा रहता है। यहाँ पर साइटोस्केलेटन नहीं होते हैं, या साइटोस्केलेटन एक्टिन और माइक्रोट्यूब्यूल्स मैंने जो पढ़ाए हैं एचएपी के अंदर पाए जाते हैं। माइकोलिग्निस कैप्सूल पाया जाता है, नो माइकोलिग्निस कैप्सूल जो कवरिंग टाइप की रहती है। सेल का साइज 0.5 से 100 माइक्रोमीटर या 10 से 150 माइक्रोमीटर बड़े होते हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाइनरी फिजन होता है यहाँ पर, ओनली एसेक्सुअल। यहाँ पर क्या है, मियोसिस माइटोसिस, यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है उसमें मियोसिस माइटोसिस दोनों होती है। तो अब बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बहुत सारे डिफरेंस हैं, तो डिफरेंस के तौर पे कुछ याद कर लेंगे। प्रोकार्योट्स और यूकार्योट्स, एक छोटा सा रिवीजन टाइप था यहाँ पर। क्यों? क्योंकि हमें माइक्रोब्स के बारे में जानना है, तो माइक्रोब्स हमारे प्रोकार्योट्स भी होते हैं, यूकार्योट्स भी होते हैं, तो ये प्रोकार्योट्स यूकार्योट्स है क्या, उसके बारे में जानना जरूरी था। क्लियर है बातें?
अब थोड़ा सा हम पढ़ेंगे प्रोकार्योट या प्रोकार्योटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में, जिसमें सबसे पहले कौन आता है अपना? बैक्टीरिया। ठीक है, तो सबको पता है bacteria are found in nearly every habitat, हर जगह पाए जाते हैं ये, कहीं ले लो, कहीं ले लो तुम इसको, ठीक है ना, इसको तुम एकदम खौलते हुए पानी में ले लो, जो हॉट वेंट्स होते हैं अंडर सी, हॉट स्प्रिंग मतलब गर्म झरने होते हैं, सॉल्टी एरिया होता है, एसिडिक एरिया होता है, सब जगह पाए जाते हैं, including within and on humans, humans के अंदर और ह्यूमन के ऊपर ही पाए जाते हैं। मोस्ट बैक्टीरिया आर हार्मलेस, ज्यादातर हार्मलेस हैं और हेल्पफुल हो सकते हैं, बट सम आर पैथोजेंस, ठीक है ना, कुछ बैक्टीरिया हार्मलेस हैं या फायदेमंद होते हैं, बट कुछ पैथोजेनिक होते हैं, डिजीज कॉज करते हैं, causing disease in human and animal, दोनों के अंदर डिजीज कॉज करते हैं, इंसान के अंदर और जानवरों के अंदर, ठीक है। तो ये सब जनरल बातें बेटा, बस एक तरह से पढ़ लो इसको और बस दिमाग में सेट कर लेना और बस दिमाग में दोहरा लेना है, तो ये पॉइंट हमेशा के लिए याद हो जाएंगे, इसको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बैक्टीरिया आर प्रोकार्योटिक हमें पता है, because their genetic material DNA is not enclosed within a true nucleus, क्योंकि उनका जो जेनेटिक मटेरियल है डीएनए वो ट्रू न्यूक्लियस, एक न्यूक्लियस की वॉल के अंदर कैद नहीं है। Most bacteria have cell wall that contain peptidoglycan. One marks question जो मैंने बताया था, ज्यादा बैक्टीरिया क्या होते हैं, उनके सेल वॉल होती है और उनके ऊपर पेप्टाइड, और सेल वॉल जो होती है पेप्टाइडोग्लाइकन नाम के केमिकल से बनी होती है। Bacteria are often described in terms of their general shape, ठीक है ना, बैक्टीरिया को जनरली हम उसके शेप से बुलाते हैं, ठीक है। शेप कौन कौन से हैं, जैसे कि गोल होगा तो स्फेरिकल कोकस, ठीक है, ऐसे डाइप्लोकोकस, रॉड शेप होगा तो बेसिलस, कर्व शेप होगा तो स्पाइरुलम या स्पायरोकीट कहेंगे या वाइब्रो कह लेंगे। कर्व होता है, कॉमा शेप होता है तो वाइब्रो बोल देते हैं इसको। तो ज्यादातर बैक्टीरिया को हम उसके नाम से जानते हैं, coccus, bacillus, vibrio. Some bacteria are photosynthetic, कुछ फोटोसिंथेटिक होते हैं, सच एज ऑक्सीजेनिक साइनोबैक्टीरिया, मार्क कर लेंगे साइनोबैक्टीरिया कैसे हैं, फोटोसिंथेटिक है, ठीक है, यानी कि अपना खाना खुद बना लेते हैं। And anoxygenic green sulphur, ये भी क्या है, फोटोसिंथेटिक हो गया। And green non sulphur bacteria, this bacteria use energy derived from sunlight and fix carbon dioxide for growth, ठीक है। तो कह रहा है, uh, some bacteria photosynthetic such as oxygenic cyanobacteria and oxygenic green sulphur and green non sulphur bacteria example दे दिए। ये क्या करते हैं, सनलाइट से अपनी एनर्जी लेते हैं, जैसे कि आम पौधे करते हैं, और CO2 को फिक्स करते हैं अपनी ग्रोथ के लिए, यानी कि CO2 को फिक्स करने का मतलब क्या है, CO2 को एब्जॉर्ब करके एटमॉस्फेयर से लेकर के खाना पीना अपना बनाते हैं, ग्लूकोज वगैरह जो भी बनाना होगा। Other types of bacteria are non photosynthetic, obtain their energy from organic और इनऑर्गेनिक कंपाउंड। इनके अलावा बाकी सब कैसे हैं, नॉन फोटोसिंथेटिक है, वो अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं, वो जो अपनी एनर्जी होती है किसी प्रकार के ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक केमिकल जो उनके सराउंडिंग में मौजूद होते हैं उनकी हेल्प से वो क्या करते हैं, अपना खाना पीना बनाते हैं। तो सिंपल हो गया बैक्टीरिया। तो अगर जो कॉमन माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में लिखने को आता है, बैक्टीरिया के बारे में, वायरस के बारे में, आरके के बारे में, तो यही पॉइंट लिखने हैं आपको, ठीक है। और फिर बाद में बता सकते हो कि ये प्रोकार्योट्स हैं, ये यूकार्योट्स हैं, तो उनका एक डिफरेंस क्रिएट कर सकते हो फिर, ठीक है। बताऊंगा मैं बाद में कि इनके आंसर्स में लिखना कैसे है, किस तरह से हम आंसर को बड़ा कर सकते हैं।
Archaea, archaea also unicellular prokaryotic organism, इनको हम लोग यूनिसेलुलर प्रोकार्योटिक ऑर्गेनिज्म भी कहते हैं। Archaea and bacteria have different evolutionary history, ठीक है, इनकी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री अलग-अलग है। आर्किया बहुत पहले आए थे, उसके बाद हमारे बैक्टीरिया इवॉल्व हुए थे। As well as significant difference in genetics, इन दोनों के जेनेटिक्स यानी कि जीन्स में बहुत ज़्यादा अंतर है। इनका मेटाबॉलिक पाथवे, जो मेटाबॉलिज्म हो रही है इनकी बॉडी के अंदर, जो केमिकल प्रोसेस हो रही है, उनमें भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। And the composition of their cell wall and membrane, उनकी सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। Unlike most bacteria, archaeal cell wall do not contain peptidoglycan. कह रहा है कि नॉट लाइक मोस्ट बैक्टीरिया, जिस तरह ज्यादातर बैक्टीरिया में क्या है, पेप्टाइडोग्लाइकन नाम का केमिकल मौजूद है, आर्किया के अंदर पेप्टाइडोग्लाइकन नहीं होता है। But their cell wall are often composed of a similar substance called pseudopeptidoglycan. लेकिन पेप्टाइडोग्लाइकन की जगह पर जो आर्किया हैं उनके सेल वॉल के अंदर एक केमिकल पाया जाता है जिसे हम सूडोपेप्टाइडोग्लाइकन कहते हैं। पेप्टाइडोग्लाइकन के जैसे दिखने वाला, but not real in peptidoglycan. Like bacteria, bacteria की तरह archaea are found in nearly every habitat. Bacteria की तरह ही हर हैबिटेट में पाए जाते हैं अर्थ के ऊपर। Even extreme environment that are very cold, बहुत ठंडे माइनस पचास डिग्री ये पाए जाएँगे वहां पर। वेरी हॉट डेढ़ सौ डिग्री दो सौ डिग्री पाए जाएंगे ये। वेरी बेसिक, बेसिक मतलब जिसका पीएच दस हो, ग्यारह हो, बारह हो। वेरी एसिडिक जहां पीएच वन और टू हो वहां पे पाए जाएंगे। सॉल्टी एरिया में पाए जाएंगे, सॉल्टी एरिया को जो में जो पाए जाते हैं उनको हम हेलोफाइल्स कहते हैं। हॉट, जो हॉट एरिया में पाए जाते हैं, हॉट स्प्रिंग में पाए जाते हैं, उन्हें हम थर्मो एसिडोफाइल्स कहते हैं। जो मार्शी एरिया में पाए जाते हैं उन्हें हम मेथनोजेंस कहते हैं, ठीक है ना। Some archaea live in human body, कुछ हमारे ह्यूमन बॉडी में भी रहते हैं, but none have shown to be human pathogens. लेकिन आर्किया ने अभी तक ह्यूमंस के अंदर कोई बीमारी नहीं दिखाई कि वो बीमारी पैदा करते हैं इंसानों के अंदर, तो बीमारी नहीं पैदा करते ये, ठीक है ना। नाउ ये तो हो गया प्रोकार्योटिक, ठीक है। प्रोकार्योट के अंदर कौन कौन आ गया अपना, बैक्टीरिया आ गया और आर्किया आ गया, क्लियर है। अब बात कर लेते हैं यूकार्योटिक ऑर्गेनिज्म की, जिनके अंदर ट्रू न्यूक्लियस पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा इनके अंदर? True nucleus. The domain eukarya contain all eukaryotes, इसके अंदर सारे के सारे यूकार्योट्स आ जाते हैं, इंक्लूडिंग यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर यूकार्योट्स। इसके अंदर यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर, यूनिसेलुलर यूकार्योट्स कौन थे? प्रोटिस्टा, याद आया, बाद बाकी सब मल्टी सेलुलर है। Such as protista, fungi, plants and animal, पढ़ा अभी हमने ऊपर देखा। The major defining characteristics of eukaryotes is that their cells contain nucleus. इनका सबसे बड़ा डिफाइनिंग कैरेक्टर क्या है, कौन सा कैरेक्टर ऐसा है जो इनको प्रोकार्योट से अलग करता है कि इसके अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है। और न्यूक्लियस किसे कहते हैं, मैंने बताया, जब जेनेटिक मटेरियल एक मेम्ब्रेन के अंदर बंद होता है, जिसको हम लोग न्यूक्लियर वॉल भी कहते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, न्यूक्लियस बोल देते हैं उस पूरे स्ट्रक्चर को। नाउ प्रोटिस्टा देख लें तो प्रोटिस्टा आर यूनिसेलुलर यूकार्योट्स, ये यूनिसेलुलर यूकार्योट्स है, देखा था हमने ऊपर। और, uh, डेट आर नॉट प्लांट, ये प्लांट नहीं है, एनिमल नहीं है, फंजाई नहीं है, ठीक है ना।
ठीक है, तभी तो इनको अलग रखा गया है ना तो प्लांट की कैटेगरी में आते हैं ना एनिमल की ना फंजाई में, क्योंकि इनका थोड़ा सा स्ट्रक्चर ही अलग होता है। इसके अंदर जो दो मेन हमारे होते दो तीन अलग अलग कैटेगरी के, हमारे मतलब के जो दो मेन है वो है आल्गी और प्रोटोजोआ। क्यों ये दोनों इंपॉर्टेंट है हमारे मतलब के? मैंने क्या बताया, प्रोटिस्टा में पढ़ोगे तो आल्गी प्रोटोजोआ के अलावा भी हैं, लेकिन आल्गी और प्रोटोजोआ हमारे मतलब के हैं। ठीक है, आओ देखें क्यों मतलब के हैं microbiology के पर्पज से। आल्गी सिंगुलर अल्गा कहते हैं, आर प्लांट लाइक प्रोटिस्ट, ये प्लांट की तरह होते हैं बट रियल में प्लांट नहीं है। ठीक है, <clears throat> that can be either unicellular, ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं यानी कि सिंगल सेल वाले भी हो सकते हैं और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं, है ना, कई सारे सेल के बने हुए हो सकते हैं। Their cells are surrounded by cell walls made of cellulose. देखो प्लांट लाइक है, इनका जो सेल वॉल है वो किसका बना होता है, सेलुलोज का बना हुआ है, a type of carbohydrate. Cellulose एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, याद है नहीं याद है कोई बात नहीं, अब समझ लो। ठीक है ना, आल्गी का सेल वॉल किसका बना हुआ है, सेलुलोज का बना हुआ है, और जो सेलुलोज है एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। आल्गी आर फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म, ये फोटोसिंथेटिक है तो प्लांट लाइक बोला जा रहा है, क्यों, सेलुलोज पाया जा रहा है, फोटोसिंथेटिक है। That extract energy from the sun, photosynthetic क्या करते हैं, सूरज की रोशनी लेते हैं, तो एक्सट्रैक्ट मतलब लेना एनर्जी सूरज से, and release oxygen and carbohydrate into their environment. Plant भी यही करता है, सन से एनर्जी ली, ऑक्सीजन और कार्बोहाइड्रेट बनाता है। कार्बोहाइड्रेट का रूप क्या है, सक्रोज, जो स्टार्च बना के रख लेता है अपने पास, है ना, प्लांट, तो सेम काम कर रहा है यहाँ पर। Because other organism can use their waste product for energy, algae are important part of many ecosystem. तो जो आल्गी खाना पीना बना रहा है और उसका एक तरह से जो वेस्ट होता है उसको दूसरे ऑर्गेनिज्म खाने पीने के लिए यूज करते हैं, तो ये किसी भी इकोसिस्टम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है algae. Many consumer product contain, consumer product, consumer मतलब जो ऐसे प्रोडक्ट जिनको हम खाते हैं, इंसान खा रहा है अलगी को, यस, कैसे खा रहा है आओ देखें। Many consumer product contain ingredient derived from algae, algae को नहीं खा रहा है बल्कि ये कहना चाहिए अलगी से निकले हुए कुछ प्रोडक्ट होते हैं जो हम जो खाना पीना खाते हैं उनके अंदर पड़ते हैं। क्या क्या है इसके अंदर, such as carrageenan red algae और alginic acid brown algae which are found in some brands of ice cream. ठीक है, कैराजीनिन और अल्जीनिक एसिड आइसक्रीम बनाने में थोड़ा सा हेल्प लगती है तो इसको डाला जाता है। सलाद ड्रेसिंग, बेवरेजेस, लिपस्टिक, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं ये? सलाद ड्रेसिंग जो सलाद बनता है बड़े बड़े होटलों में, बेवरेजेस जो होते हैं पीने की चीजें जो होती हैं, लिपस्टिक है एंड टूथपेस्ट है, उसके अंदर अलगी वाले पाए जाते हैं। मैंने कहा ना जो हमारे मतलब के हम उसको पढ़ेंगे यहाँ पर। फिर कह रहा है derivative of algae agar agar सुना होगा, अगार अगार बोलते हैं, अगार अगार नाम का एक वो निकलता है, चिपचिपा सा पदार्थ होता है। Also play a prominent role in the microbiology. Microbiology में हम लोग कोई बैक्टीरिया को ग्रो करवाना है तो किसके ऊपर करवाते हैं, अगार अगार के ऊपर, इसीलिए ये हमारे पास जरूरी है। आल्गी से हमको क्या मिला, अगार अगार मिला, ठीक है। तो लेबोरेटरी में हम लोग क्या करते हैं, अगार अगार के ऊपर जेली टाइप सब्सटेंस होता है, उसके ऊपर माइक्रोब्स को ग्रो कराते हैं, खासकर बैक्टीरिया को, ठीक है। तो कह रहा है अगार अगार एक जेल है जो डेराइव्ड होता है फ्रॉम न्यूमरस आल्गे, कई सारे आल्गे से, मेनली ऑफ द जीनस, और मेन मेन आल्गी कौन सी जिनसे पैदा होता है ये या मिलता है हमको, Gracilaria, Gelidium and you, uh, Eucheuma, <laughs> ठीक है, Eucheuma. All of these algae are characterized by belonging to the group of red algae. तो red algae, brown algae, green algae पढ़ा होगा, तो ये जो सारे अगर अगर वाली एल्गी हैं वो रेड एल्गी में काउंट की जाती हैं। Agar can be mixed with various nutrients and used to grow microorganism in petri dishes. Petri dishes के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करवाए जाते हैं ना बैक्टीरिया वगैरह को, तो वही जो बताया लैब के अंदर है। Algae are also being developed as a possible source of biofuel. Biofuels ये एक बड़ा आगे कॉन्सेप्ट चल रहा है, अल्गी को हम लोग एज अ बायोफ्यूल के तौर पर इस्तेमाल करने वाले हैं, जीवित फ्यूल। अल्गी डाल दो गाड़ी के अंदर, गाड़ी चल जाए, मतलब आगे ऐसा होने की संभावना है, ठीक है ना। ओके, रिसर्च चल रही है इसके ऊपर। नाउ अल्गी हो गया, प्रोटिस्टा के अंदर दूसरा क्या है, प्रोटोजोआ। अगेन बड़ी मजेदार चीज है। प्रोटोजोआ सिंगुलर क्या होता है, प्रोटोजोन आर वेरी डाइवर्स, काफी विभिन्न प्रकार के होते हैं ये, डाइवर्स मतलब, ठीक है। Some protozoa move with help of, move with the help of hair like structure called cilia. कुछ प्रोटोजोआ सीलिया की हेल्प से मूव करते हैं और whip like structure called flagella. Whip like मतलब चाबुक की तरह, जो चाबुक होता है ना आगे से, उसकी तरह एक स्ट्रक्चर होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लैजिला बोलते हैं। Other extend part of their cell membrane and cytoplasm to propel themselves. कुछ, अच्छा, कुछ क्या सीलिया का यूज कर रहे हैं मूव करने के लिए, कुछ फ्लैजिला कर रहे हैं, कुछ क्या कर रहे हैं जो सेल की मेम्ब्रेन है उसको एक्सटेंड कर लेते हैं, ऐसे फैला लेंगे। जैसे मान लो सेल, ये सेल था, इसको हल्का सा एक्सटेंड कर ले इस टाइप से, सेल मेम्ब्रेन को क्या कर लेंगे, बाहर की तरफ निकाल लेंगे, एक्सटेंड कर लेंगे। And cytoplasm to propel themselves, और फिर अपने आप को इस तरह से चलाते हैं forward. This cytoplasmic extension are called pseudopods. ये जो एक्स्ट्रा निकल आता है ना, अमीबा वगैरह के अंदर देखा होगा, इस तरह से निकल आता है, तो इसको हम लोग सूडोपोड्स कहते हैं, नकली पैर, ठीक है, false feet. Some protozoa are photosynthetic, कुछ प्रोटोजोआ फोटोसिंथेटिक है, other feed on organic material, और कुछ ऑर्गेनिक मटेरियल के ऊपर, मतलब ऑर्गेनिक चीजों को खा पी के जिंदा रहते हैं, मतलब आसपास सराउंडिंग में जो भी चीज पाई जाती है। सम आर फ्री लिविंग, कुछ फ्री लिविंग है, मतलब किसी की जरूरत नहीं है, अपना अकेले रह रहे हैं बिना किसी के सहारे के, ठीक है। कुछ पैरासाइटिक इन्हें सहारा चाहिए, चले जाएँगे किसी इंसान कुत्ते बिल्ली के ऊपर जाकर टिक जाएँगे, जाकर के बीमार करेंगे उसे जाकर के। ओनली एबल टू सर्वाइव, ठीक है ना, कुछ पैरासिटिक हैं और कुछ फ्री लिविंग है। Only able to survive by extracting nutrient from the host organism, और जब पैरासिटिक वाले हैं तभी जिंदा रह पाते हैं जब होस्ट से क्या खींचेंगे, न्यूट्रिएंट्स खींचेंगे। मोस्ट प्रोटोजोआ आर हार्मलेस, ज्यादातर क्या है, हार्मलेस हैं, but some are pathogens that can cause disease in animals और ह्यूमंस, कुछ पैथोजेनिक होते हैं। तो जो मे, मेजर चार पैथोजेनिक फॉर्म है प्रोटोजोआ की, एक है अमीबाइड प्रोटोजोआन जिसके अंदर अमीबा, आ, और अमीबा के अंदर भी एक होती है एंट अमीबा, ठीक है, इसमें जिसे हम कहते हैं एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, जो कि पैरासाइट है, डिसेंट्री वगैरह डायरिया वगैरह करवाता है। एक है फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन ट्राइपोसोमा कहते हैं, ठीक है ना, इससे एक बीमारी होती है, बीमारी कौन सी होती है, ट्राइपोसोमा डिजीज, स्लीपिंग सिकनेस है क्या है, एक बीमारी होती है, याद नहीं आ रही अभी। सीलिएटेड प्रोटोजोन होता है पैरामीशियम, और स्पोरोजोन्स प्रोटोजोन है प्लास्मोडियम मलेरिया, खतरनाक सबसे, बहुत मौतें होती हैं इससे, ठीक है ना। तो प्लास्मोडियम जो मलेरिया है इसको याद कर लेंगे, ये किसके अंदर आता है अपना, प्रोटोजोआ के अंदर, ठीक है ना। फिर आता है पहला हमारा क्या हो गया, प्रोटिस्टा हो गया, दूसरा फंजाई पढ़ने जा रहे हैं। प्रोटिस्टा के अंदर हमने अल्गी और प्रोटोजोआ को पढ़ा। फंजाई, फंजाई की बात करें, fungi singular fungus are also eukaryotes, ये भी क्या है, यूकारियोट्स है। Some multicellular fungi such as mushroom, कुछ मल्टीसेलुलर फंगस हैं जिनके अंदर बहुत है ना, मल्टीसेलुलर समझते हो ना आप, कुछ मल्टीसेलुलर फंगस जैसे कि मशरूम है वो प्लांट की तरह दिखते हैं, but they are actually quite different, but reality में अगर हम उसका केमिकल कंपोजिशन और देखेंगे तो वो काफी अलग होते हैं प्लांट से। फंजाई आर नॉट फोटोसिंथेटिक, ये फोटोसिंथेटिक नहीं है, खुद से खाना नहीं बना पाते हैं। And their cell wall usually made of chitin, ध्यान रखना प्लांट की जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज से बनी होती है, फंगस की काइटिन नाम के केमिकल से बनी होती है, ठीक है। तो कह भी रहा है, आ, जो cell wall made of chitin rather than cellulose, cellulose की बजाय वो काइटिन की बनी हुई है। कैंडाइडा एल्बिकन्स एक फंजाई का नाम है, इज ए यूनिसेलुलर फंगस, ये यूनिसेलुलर फंगस है, मार्क कर लेना जिस तरीके से यूनिसेलुलर हम लोगों ने वो पढ़ा था, हम्म, क्या था, अच्छा ठीक है यही है, ईस्ट था, ठीक है, यूनिसेलुलर फंगस और ईस्ट एक ही नाम है। It is the causative agent of vaginal yeast, जो वेजाइनल इन्फेक्शन होता है ईस्ट का, उसका सबसे बड़ा रीजन यही है, कैंडिडा एल्बिकन्स, ठीक है। Yeast infection as well as oral thrush, जो मुंह में छाले टाइप के एक तरह रैशेस से पड़ते हैं, ठीक है। Yeast infection of the mouth that commonly afflicts infant, जो खास करके बच्चों में पाई जाती है, ठीक है। तो कैंडिडा एल्बिकन्स जो कि एक फंगस है, तो देख सकते हो क्योंकि माइक्रोब्स मैंने कहा ना हर कैटेगरी में पाए जाते हैं, तो यहाँ पर आपको ये खास एग्जाम्पल देना पड़ेगा और फिर बताना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह से बीमारियां फैलाते हैं ये लोग, तो इसीलिए microbiology का पार्ट है और हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इनकी study. Candida albicans has a morphology similar to that of coccus bacteria. Circular जो स्फेरिकल बैक्टीरिया होती है उनकी मॉर्फोलॉजी से ये मिलते जुलते हैं। हाउएवर, हालांकि yeast is a eukaryotic organism, ठीक है, and is much larger, but reality में क्या है, बैक्टीरिया एक प्रोकार्योट है और ईस्ट एक यूकार्योट है। यूनिसेलुलर फंजाई ईस्ट की बात करें अगर हम लोग, are included within the study of microbiology. Yeast की स्टडी सबसे ज्यादा की जाती है microbiology के अंदर। There are more than thousand known species, yeast की हजार से ज्यादा प्रजातियां हम जानते हैं। Yeast are found in many different environment from deep sea to the human navel. गहरे समुद्र से लेके जो इंसान की नाभि होती है वहां पे फंगस आ जाता है, वो भी ईस्ट होता है, ठीक है। Some yeast have beneficial uses, कुछ का अच्छे काम भी है, फायदेमंद होते हैं, such as causing bread to rise and beverages. जिस तरह से आ, जो होता है ना, ब्रेड को हम लोग फुला करके सड़ा करके जो एक आटा तैयार करते हैं और फिर उससे ब्रेड बनाते हैं, बेवरेजेस अल्कोहल वगैरह बनाते हैं to fermentation. But yeast can also cause food to spoil. But साथ साथ में खाना जो घर में हम नॉर्मल बनाते हैं सब्जी वब्जी, उसको सड़ाकर खराब भी कर सकता है। सम इवन कॉज डिजीज, यहाँ तक कि कुछ बीमारियां भी फैलाते हैं, such as vaginal yeast infection and oral thrush. ऊपर पढ़ा हमने अभी। Other fungi of interest to microbiologist are multicellular organism called molds. Fungi में अगर दूसरी कोई चीज हमारे इंटरेस्ट की है पढ़ने की तो उसे मोल्ड्स हैं। Molds are made up of long filament, लंबे लंबे फिलामेंट्स होते हैं, ठीक है, डेट फॉर्म विजुअल कॉलोनी। अगर माइक्रोस्कोप में देखोगे तो इनकी कॉलोनियां दिखाई पड़ती हैं लंबी लंबी। Molds are found in many different environment from soil to rotting food to dark bathroom corner. जब बाथरूम के काले काले कॉर्नर होते हैं ना, कई बार देखना काला काला फंगस जैसा दिखाई पड़ेगा, काले कलर का होता है, मोल्ड होता है। ब्रेड के ऊपर भी काला काला कलर का ही फंगस लगता है, मोल्ड है वो, ठीक है ना। Mold play a critical role in decomposition of dead plant and animal. Plant और एनिमल जो मर जाते हैं उनको डिकम्पोज करने में, गला करके मिट्टी में मिलाने में सबसे बड़ा रोल मोल्ड्स का होता है। Some molds can cause allergies and other produce disease causing metabolites called mycotoxin. कुछ एलर्जी पैदा करते हैं और कुछ डिजीज कॉजिंग मेटाबोलाइट कॉज करते हैं, इसको क्या माइकोटॉक्सिन है ना, टॉक्सिन। टॉक्सिन क्या होता है? एक हार्मफुल केमिकल जो किसी के द्वारा निकाला जाता है और उसकी वजह से इन्फेक्शन हो जाता है। तो माइकोलॉजी स्टडी ऑफ फंगस होता है, तो वहीं से माइकोटॉक्सिन नाम पड़ गया इसका। क्लियर है बातें? Molds have been used to make pharmaceuticals. Molds का इस्तेमाल फार्मास्यूटिकल में भी होता है। क्या काम है भैया? पेनिसिलिन सबसे पहली जो एंटीबायोटिक बनी वो मोल्ड से बनी, which is one of the most commonly prescribed antibiotic, and cyclosporine used to prevent organ rejection following a transplant. Transplant होने के बाद जब ऑर्गन का रिजेक्शन होता है उस केस में हम साइक्लोस्पोरिन देते हैं जो इस रिजेक्शन को रोकता है। यानी कि ये तो सुना ही होगा, मेरी बातें समझ में आ रही हैं? जब किसी बॉडी, यहाँ पे सारी बातें जनरल हो रही है एक आम तरह की, ये तो बात सुनी होगी कि जब कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है, मान लो एक इंसान की किडनी दूसरे में लगा दी गई है तो उसकी बॉडी उसे रिजेक्ट करती है, वो रिजेक्ट ना करे तो इसका इस्तेमाल करते हैं, दवाइयां देते हैं। क्लियर है ना बातें? तो जनरल बातें हैं इसके अंदर microbiology के अंदर। अब बात करते हैं बेटा हेलमिंथ। हेलमिंथ एक कीड़ा होता है, जैसे पेट के अंदर कीड़े होते हैं ना, और वो हमको आंखों से दिखाई पड़ता है। अब बताओ microbiology हम पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे? ये क्या है? हेलमिंथ है। और हम पढ़ क्या रहे हैं? microbiology. microbiology में वो चीजें पढ़ रहे हैं जो आंखों से दिखाई नहीं देती, बट हेलमिंथ हमें आंखों से दिखाई पड़ता है। देखो मैंने एक <laughs> डायग्राम लिया है, अगर तुम लोगों को सही लगे, सही लगे मतलब कोई घिना घिनाना मत। ये पैर है, पैर के अंदर एक इन्फेक्शन हो गया है, और ये देख रहे हो ये लंबा सा ये कीड़ा है, इसके अंदर रहता है ये, ठीक है ना।
अब ये जब बाहर निकला तो पकड़ लिया, ऐसे पकड़ के बांध देते हैं, धीरे धीरे पूरा निकलता है, काफी लंबे लंबे होते हैं, जख्म में इस तरह से रह जाते हैं। अब ये तो आंखों से दिख रहा है, फिर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्यों है या microbiology का अंदर हम इसको स्टडी क्यों कर रहे हैं? इसके स्टडी करने का पर्पस ये है, इसके जो अंडे होते हैं और जो लार्वे होती हैं वो माइक्रोस्कोपिक होती हैं, वो हमको आंखों से नहीं दिखाई पड़ते हैं, इसीलिए हम इसको microbiology के अंदर पढ़ते हैं, ठीक है ना। क्लियर हो गया? तो helminth, helminth comes under kingdom Animalia. देखो एनिमलिया भी आ गया। हेलमिंथ किसके अंदर आते हैं? एनिमल के अंदर आते हैं। Multi cellular parasitic worm called helminth. Multi cellular, ये मल्टी सेलुलर है और पैरासाइट, पैरासाइट मतलब दूसरे के ऊपर निर्भर है। Are not technically micro organism. Technically देखा जाए, जैसे बता रहा हूं कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो नहीं है ये, ठीक है। As most are large enough, कह रहा है ज्यादातर इतने बड़े होते हैं to see without a microscope, कि हम उसको माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। हाउएवर, हालांकि these worms fall within the field of microbiology, लेकिन ये जो वॉर्म्स है microbiology के अंदर काउंट किए जाते हैं। क्यों? Because disease caused by helminths involve microscopic egg and larvae. जो डिजीज होती है वो इसके माइक्रोस्कोपिक एग और लार्वे की वजह से होती है। एग और लार्वे इसके माइक्रोस्कोपिक है। क्लियर होगी बात? One example of helminth is Guinea worm, ये रहा गिनिया वॉर्म, और ड्रैक्यून, ड्रैक्यूनक्यूलस मेडिनेंसिस इसका नाम है, scientific name, which causes dizziness, चक्कर जैसा आता है, वॉमिटिंग आती है, उल्टी आती है, डायरिया होता है, एंड पेनफुल अल्सर, पेट के अंदर अल्सर वगैरह हो सकते हैं, ऑन, अ, पेट नहीं सॉरी लेग्स एंड फीट, ये अल्सर है एक तरह का, अल्सर मतलब जख्म है, ठीक है ना। तो इसकी वजह से ये सारे चीजें होती हैं। तो हेलमिंथ का समझ में आया क्यों microbiology के अंदर हम लोग पढ़ रहे हैं। तो कॉमन माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इंट्रोडक्शन चल रहा है इन microbiology. ओके, अरे सुन रहे हो, नींद नींद आ रही है, पानी वानी पी लो फटाफट। <laughs> ठीक है, पी लो पी लो फटाफट पी लो, वीडियो पॉज करके पी लिया, चलो आ जाओ। Infection typically occur after a person drink water containing water fleas infected by Guinea worm larvae. Generally होता क्या है, ये इन्फेक्शन होता कहां से, जब हम ऐसा पानी पी लेते हैं जिसके अंदर वाटर फ्लीस पाए जाते हैं, एक तरह का वो है, आ, क्या कहते हैं, फ्लीस होती हैं ये, ठीक है, और वो इन्फेक्टेड हो रखी है गिनिया वॉर्म के लार्वे से, ठीक है, बात समझ में आ रही है। In the mid nineteen eighties there were an estimated 3.5 million case of Guinea worm. 3.5 million है ना, 3 मिलियन लगभग thirty, thirty five lakhs, thirty five lakhs case थे इसे गिनिया वॉर्म के। 35, हाँ 30 हो गया ना, ठीक है, 10।
But the disease has been largely eradicated, but अब बड़े लेवल पे इस डिजीज को क्या कर दिया गया है, इरेडिकेट कर दिया गया है। In 2014 there were only 126 cases reported. 2014 में, क्योंकि इसकी दवाइयाँ खूब बहुत ज़्यादा दी गई, इस तरह से पोलियो को इरेडिकेट किया गया। इरेडिकेट मतलब खत्म कर देना, जड़ से खत्म करना, ठीक है। 2014 में से 126 केस मिले, thanks to the coordinated efforts of the W H O, ठीक है ना। तो देखो W H O, World Health Organization, इसका शुक्रिया अदा किया जा रहा है। एंड अदर ग्रुप, और ऐसे ग्रुप जो committed to improvement in drinking water and sanitation. बेटा ये क्यों जरूरी है? देखो हम लोग जो बात बोलते हैं ना, असल में हम लोग डेवलपिंग, डेवलपिंग कंट्री में हम लोगों को, मतलब मैं भी उसमें इन्वॉल्व हूँ, ऐसा नहीं कह रहा कि हम लोग नहीं है, हम लोग अपना अपना सोचते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या ऐसे ग्रुप, ये लोग पैसे वाले लोग हैं, इनको मतलब नहीं है। जैसे देखा होगा ना सोमालिया वगैरह में जाते रहते हैं ये लोग, गरीब लोग हैं, बेचारे दो वक्त की रोटी नहीं मिल रही, वहाँ जाके ये लोग हेल्प करते हैं दूसरी कंट्री में जा करके, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं बेटा ये कुछ भी कह लो जरूरी चीज़ें हैं, अगर हर, हर जगह प्रॉपर काम होने लगे तो बहुत अच्छी चीज़ हो। तो ये जो काम करते काफ़ी अच्छा लगता है, ऐसे लोग जिनको हेल्प नहीं मिलती, दवाइयाँ नहीं मिलती, वहाँ पे जाकर के ये काम करते हैं, फ्री में दवाइयाँ बांटते हैं। और देखो 3.5 से केवल 126 केस रह गए, वेरी गुड, ठीक है। ये अच्छी लगती है सब चीज़ें, फ्री में चीज़ें हो रही हैं। और इस पर देखा जाए तो वाकई में इंसान का, जैसे कहते हैं ना, एक राइट टू एजुकेशन होता है कि पढ़ने का जन्म सिद्ध अधिकार एक तरह से, वैसे ही ये राइट टू मेडिसिन होना चाहिए, दवाइयों पर एक इंसान का हक होना चाहिए। अब कोई भी गवर्नमेंट इसको कैसे भी करती है हमें नहीं पता। दो चीजें, दो चीजें अगर गवर्नमेंट लागू कर दे, ये मेरा ओपिनियन है, क्या एक एजुकेशन को पूरी तरीके से फ्री कर दे और एक हेल्थ यानी कि, आ, मेडिसिन हुआ या इलाज हुआ उसको अगर फ्री कर दे, तो मेरा मानना है उसके बाद गवर्नमेंट ना कोई जॉब दे ना कुछ करे, ये दो चीज़ें अगर फ्री कर दे तो इंसान दो वक्त की रोटी इतना कमा लेगा महीने का प्राइवेट तौर पे सरक-, किसी भी तरीके से 25-30 हज़ार रुपये, वो उसका पूरा बच जाएगा और वो उसको अपने लिए यूज़ कर सकता है, ठीक है ना। This is my personal opinion. तो मेरे को लगता है कि अगर कभी इंडिया में ऐसा हुआ, एजुकेशन जैसे अदर कंट्रीज में भी है, एजुकेशन और हेल्थ पूरी फ्री हो जाए, तो मेरे ख्याल से यहाँ की पब्लिक सबसे ज़्यादा सुखी हो जाएगी। चलो इधर आते हैं, ठीक है ना, आगे आते हैं। वायरस, वायरस मीन्स विनोम। विनोम क्या होता है? जहर, पॉइजन फ्लूइड, ठीक है, उसको वायरस। तो क्योंकि पॉइजनस है, जहरीला है, तो इसीलिए इसका नाम वायरस ही पड़ गया। उस कीटाणु को हमने वायरस बोल दिया क्योंकि वो मार डालता है लोगों को। दिमित्री आइवानोव्स्की 1892 में उन्होंने जो साइंटिस्ट थे रिकॉग्नाइज किया certain microbes as causal organism. उन्होंने कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखा और ये देखा कि वो जो ऑर्गेनिज्म थे वो मोजाइक डिजीज ऑफ तबाकू, जो टब-, आ, टबाकू प्लांट था, पौधा होता है, उसमें मोजाइक डिजीज कॉज कर रहे थे। These were found to be smaller than bacteria. और क्या पाया उन्होंने कि ये बैक्टीरिया से भी छोटे हैं साइज में, because they pass through the bacteria proof filter. जो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर्स होते हैं, पढ़ा, पढ़ चुके हैं हम लोग इसके बारे में, ठीक है ना, उसको भी ये क्रॉस कर जाते हैं। बाद में एक साइंटिस्ट आए एम डब्ल्यू बेजरिनिक 1898 में, उन्होंने डिमॉन्स्ट्रेट किया, डिमॉन्स्ट्रेट मतलब दिखाया That the extract of the infected plant, कि अगर कोई प्लांट इन्फेक्टेड है, मान लो तंबाकू का एक पौधा इन्फेक्शन हो रखा है उसमें, उसमें उस पौधे को क्या कर दें, इन्फेक्टेड पौधे से उसका निचोड़ें इस तरीके से, और उसका जो निचोड़ होता है उसको किसी हेल्दी पौधे में डाल दें तो वो पौधा भी इन्फेक्ट हो जाता है। तो वही कह रहा है infected plant of tobacco could cause infection, वो इन्फेक्शन कर सकता है in healthy plants, healthy plants में, and named the new pathogen virus, और इस प्रकार उस नए पैथोजन का नाम क्या पड़ा, वायरस पड़ गया। वायरसेस आर ए सेलुलर, ये ए सेलुलर है, इनका कोई सेल शेप स्ट्रक्चर वगैरह नहीं होता है, ठीक है, which means they are not composed of cells, ठीक है, इसके प्रॉपरली सेल नहीं होता है, सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन, इस टाइप की चीजें नहीं होती हैं। Essentially a virus consist of protein, अगर हम देखते हैं यहाँ पे इसका डायग्राम होना चाहिए। वायरस क्या होता है, उसके अंदर प्रोटीन की कोटिंग होती है, ऐसे ऊपर प्रोटीन की कोटिंग रहेगी एंड इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल रहता है। बस दो चीजें होती हैं, प्रोटीन की कोटिंग कवरिंग और उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल। और जेनेटिक मटेरियल जो होता है या तो डीएनए होता है या आरएनए होता है, बट नेवर बोथ। या तो वायरस के अंदर डीएनए होगा या आरएनए होगा, एक टाइम पे एक ही होगा, दोनों एक साथ नहीं हो सकते, ठीक है ना। इन जनरल आमतौर पे देखा जाए तो वायरस डेट इन्फेक्ट प्लांट, जो प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं, have single stranded RNA. Generally देखा गया, ऐसा नहीं कि हमेशा, आमतौर पे 90% 95% जो प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं उनके अंदर आरएनए पाया जाता है, और जो एनिमल को इन्फेक्ट करते हैं उनके अंदर सिंगल और डबल स्ट्रैंड आरएनए और डबल स्ट्रैंड डीएनए, यानी कि एनिमल को इन्फेक्ट करने वाले वायरस ज्यादा है, ठीक है। सिंगल स्ट्रैंड वाला आरएनए भी हो सकता है, डबल स्ट्रैंड वाला भी आरएनए हो सकता है, डबल स्ट्रैंड डीएनए वाला भी वायरस हो सकता है। बैक्टीरियल वायरस यानी कि ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया पे अटैक कर देता है, और bacteriophages, virus that infect the bacteria, ऐसे वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं, are usually double stranded DNA virus. ये कैसे होते हैं, डबल स्ट्रैंडेड, इनके अंदर डीएनए जो होता है डबल स्ट्रैंड होती है, दो, है ना, डबल स्ट्रैंड समझते हो ना, इस टाइप से डीएनए के दो स्ट्रैंड पाए जाते हैं, ठीक है ना। The protein coat of virus called capsid, इसके ऊपर जो प्रोटीन की कवरिंग होती है उसको हम कैप्सिड कहते हैं, जो कि बनी होती है छोटे छोटे पार्ट से मिलकर के, जिसको कि हम कैप्सोमेयर्स कहते हैं। प्रोटेक्ट द न्यूक्लिक एसिड, और ये न्यूक्लिक एसिड यानी कि उसके डीएनए और आरएनए को प्रोटेक्ट करता है। तो ये देखो, ये कैप्सिड है और प्रोटीन सब यूनिट, these are capsomere, ठीक है। ये आरएनए बाहर निकाला हुआ है, इसके अंदर है, ये इसके अंदर रहता है, ये इस, ये न्यूक्लिक एसिड हो गया, ये क्या हो गया, न्यूक्लिक एसिड कह दिया इसको, ठीक है। तो न्यूक्लिक एसिड को प्रोटेक्ट करती है ऊपर की कवरिंग, दैट्स इट, इसके अंदर और कुछ नहीं होता, इसीलिए इसको ए सेलुलर कहा गया है, सेल जैसी कोई चीज नहीं है ये। फिर क्या कह रहा है, they are inert outside the host, host organism के बाहर, मैंने क्या कहा, बॉडी से बाहर है तो ये इनर्ट है। इनर्ट का मतलब किसी प्रकार का इंफेक्शन नहीं फैलाते हैं, ऐसा लगता है मरे हुए हैं, ना इनके अंदर कोई हलचल दिखाई पड़ती है, ना इनके अंदर कोई मेटाबॉलिक प्रोसेस होती है, कुछ नहीं होता। हाउएवर बाय इनकॉर्पोरेटिंग देमसेल्फ, हालांकि जब ये अपने आप को इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं किसी इंसान, जानवर या प्लांट के अंदर डाल देते हैं अपने आप को या चले जाते हैं उनके अंदर into a host cell. Virus are able to co-opt the host cellular mechanism. Virus के अंदर क्षमता होती है होस्ट की जो सेलुलर मैकेनिज्म होती है उसको कोऑप्ट कर लेती है। कोऑप्ट का मतलब हो गया उसको अडॉप्ट कर लेती है और उसको फिर गुलाम बना लेगी अपना, ठीक है। To multiply and infect the other host, और इस प्रकार से वो दूसरे होस्ट को फिर या आजू बाजू वाले सेल को इन्फेक्ट करती है। Viruses can infect all type of cell, ये हर प्रकार के सेल को इन्फेक्ट कर सकती है, from human cell to cells of the other micro organism, इंसानी सेल से लेकर के दूसरे सेल्स जो होते हैं उनको इन्फेक्ट कर सकती है। In human viruses are responsible for numerous disease from common cold to deadly Ebola. Humans के अंदर जो वायरस हैं वो कई सारे डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। साधारण जो हमको फ्लू होता है वही वायरल होता है, और इबोला जैसे खतरनाक बीमारी भी वायरस की वजह से होती है। However many viruses do not cause disease, कई सारे वायरस ऐसे भी हैं जो डिजीज कॉज नहीं करते हैं। वायरॉइड्स, वायरस तो पढ़ लेते हैं लेकिन बहुत से लोगों को वायरॉइड्स नहीं पता। वायरॉइड्स क्या होता है, जैसे अभी हमने यहाँ देखा कि इसके ऊपर एक प्रोटीन स्ट्रक्चर भी है। वायरॉइड्स में क्या है, केवल आरएनए होता है, उसके ऊपर कोई कवरिंग नहीं है, केवल आरएनए क्षमता रखता है इंफेक्शन फैलाने की। देखो, in 1971 T O Diener discovered a new infectious agent that was smaller than virus. एक नया एजेंट ढूंढा जो वायरस से भी ज्यादा छोटा था, and causes potato spindle tuber disease. और उसने क्या कर रखा था, पोटैटो आलू के अंदर एक डिजीज कॉज कर रखी थी जिसे हम स्पिंडल ट्यूबर डिजीज कहते हैं। It was found to be a free RNA. बाद में पाया गया कि ये तो फ्री आरएनए है, एक आरएनए है बस केवल, उसके ऊपर ना कोई कवरिंग ना कुछ, और वो बीमारी फैलाने में सक्षम है, ठीक है। It lack the protein coat, इसके अंदर लैक मतलब कमी, प्रोटीन कोट है ही नहीं उसके अंदर। That is found in virus, जैसा कि वायरस के अंदर प्रोटीन कोट पाया गया था, ठीक है ना, ये वाला प्रोटीन वो था ही नहीं उसके अंदर, केवल आरएनए था। ये एक अजीब सी चीज थी, है ना, इसलिए कितना खतरनाक है, तो microbiology के अंदर एक पढ़ा जाएगा ये। हेंस द नेम वायरॉइड, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, वायरॉइड पड़ा। The RNA of the viroid was low molecular weight, वो काफी लो मॉलिक्यूलर वेट होता है इनका जो आरएनए होता है, ठीक है, हल्के से होते हैं उसके कंपैरिजन, वायरस के कंपैरिजन में। फिर बाद में एक और चीज आई, प्रियॉन्स। ये एक अजबी अलग ही लेवल की कहानी है। In modern medicine certain infectious neurological disease, कुछ न्यूरोलॉजिकल डिजीज, बीमारी, दिमागी बीमारियां पैदा करने वाली चीज है ये। क्या चीज क्या है ये, ना ये वायरस है ना ये बैक्टीरिया, फिर है क्या चीज, देखो क्या है, were found to be transmitted by an agent consisting of abnormally folded protein. Protein है जो कुछ एबनॉर्मली अजीबोगरीब तरीके से फोल्ड हो रखी है, प्रोटीन है, केवल प्रोटीन है, ना आरएनए ना डीएनए ना वायरस ना बैक्टीरिया, कुछ नहीं, प्रोटीन है कुछ अजीब एबनॉर्मली अलग ही तरीके से फोल्ड हो रखी है, और ये जब बॉडी के अंदर चली जाती है तो दिमागी बीमारी पैदा कर देती है ये प्रोटीन, ठीक है। The agent was similar in size to virus, ये वायरस के साइज के बराबरी थी। This agent were called prions, इनको क्या गया, प्रोटीन होती है तो प्रियॉन्स बोल दिया गया। The most notable disease caused by prions are bovine spongiform encephalitis, encephalopathy. Bovine spongiform, ये मैंने शायद डिस्कस किया था एक बार और, जो, अ, जिसे कहते हैं ना गाय पागल हो गई है, मैड काउ डिजीज बोल देते हैं, इनके दिमाग में इतने छेद हो जाते हैं कि वो स्पंज जैसे दिखाई देने लगता है उनका ब्रेन। तो बोवाइन मतलब गाय भैंस, स्पंजीफॉर्म स्पंज जैसा, इंसेफेलोपैथी दिमाग का पैथोजन, दिमाग को बर्बाद कर दे रही है, स्पंज, स्पंज जैसा कर दे रही है। Commonly called mad cow disease, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैड काउ डिजीज, गाय पागल हो गई है। In cattle and its analogue variant is C R Jakob disease in human. Humans के अंदर एक डिजीज पाई जाती है, ठीक है, सी आर जैकब के नाम से, उससे हम इसको कंपेयर कर सकते हैं। इम्यूनोलॉजी, अब कहानी आती है कि भैया इम्यूनोलॉजी को हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं microbiology के अंदर, तो बहुत सिंपल सी बात है, जब माइक्रोब्स हमारी बॉडी में जाएगा तो हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होता है, तो हो गया आपस में कनेक्टेड। तो ये पूरी प्रोसेस समझने के लिए हमको इम्यूनोलॉजी को microbiology के अंदर काउंट या स्टडी करना पड़ता है। तो immunology the study of the immune system, जो इम्यून सिस्टम की स्टडी है, is often included in the study of microbiology. उसको हम लोग microbiology की स्टडी के अंदर रखते हैं। क्यों? Because host pathogen, host और पैथोजन का जो इंटरेक्शन है are central to our understanding. किस तरह से होस्ट और पैथोजन आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं, किस तरह से वो उसको अटैक करके इन्फेक्शन फैला रहा है, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग का सेंट्रल है, मेन उद्देश्य यही है, ठीक है। ऑफ इन्फेक्शियस डिजीज प्रोसेस, किस प्रकार से वो एक इन्फेक्शन फैलाने में कामयाब हो रहा है पैथोजन होस्ट के अंदर। इसीलिए हमें इम्यूनोलॉजी की, वहां पे इम्यूनोलॉजी फेल हो जाती है हमारी, तभी तो पैथोजन कामयाब हो जाता है, ठीक है। तो ये टॉपिक खत्म हो गया, लेकिन कुछ चीजें जो ऊपर थोड़ा सा क्या था अलग से कर दिया यहाँ पे। बैक्टीरिया के अंदर दो बातें हमें और जाननी है। एक, बैक्टीरिया का सेल का स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है बेटा, ये cell structure of bacteria exam में पूछा गया है तो इसलिए इसको करना है, ठीक है। कुछ नहीं करना, इसे याद कर लेना है, बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, मुझे पता है, लाख बार देखा होगा। क्या करना है, देखो सबसे ऊपर क्या है, सेल वॉल, सबसे ऊपर होता है कैप्सूल, तो मैं बता दूं इस कैसे करोगे। सबसे ऊपर कैप्सूल, उसके अंदर सेल वॉल, उसके अंदर, अरे कहां जा रहे हो, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। ये कैप्सूल होता है, ये जो कैप्सूल होता है ना, यही बना होता है, क्या कहते हैं उसका, लूज और टाइट टाइप के होते हैं कैप्सूल, यही इन्फेक्शन कॉज करता है। फिर उसके अंदर आती है सेल वॉल, ठीक है, फिर अंदर आती है सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, capsule, cell wall, cell membrane. फिर उसके अंदर बाकी फ्लाजला वगैरह अपना बना करके प्लास्मिड वगैरह अंदर की चीजें दिखा दोगे। ये डायग्राम समझ में ना आए, नेट से कोई डायग्राम देख लेना। कम से कम छह चीजें, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ये नौ चीजें कम से कम या तुम्हें नौ से दस चीजें दिखानी है। डायग्राम इंपॉर्टेंट है, क्लियर है?
तो कह रहा है बैक्टीरिया कैन बी, अच्छा दूसरी चीज क्या है, एक तो बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट हो गया, दूसरा क्या है, बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, दो टाइप के बैक्टीरिया होते हैं, एक ग्राम पॉजिटिव और एक ग्राम नेगेटिव, सुना होगा तुम लोगों ने ये। तो एक्चुअली क्या है, स्टेनिंग, स्टेनिंग टेक्निक क्या होती है, बैक्टीरिया को माइक्रोस्कोप के अंदर हम लोग कुछ डाइस कलर डाल के चेक करते हैं, तो कुछ बैक्टीरिया अपने अंदर, आ, पर्पल कलर रख लेते हैं, कुछ बैक्टीरिया अपने अंदर रेड कलर रख लेते हैं, उसी प्रकार से उनका नाम पड़ गया, जो पॉजिटिव रख लेते हैं पॉजिटिव, जो नहीं रख पाते वो नेगेटिव, क्या कलर नहीं रख पाते। तो सिंपल से समझो ग्राम स्टेनिंग क्या है। This technique was proposed by Christian Gram, एक साइंटिस्ट है हमारे क्रिश्चियन ग्राम, उन्होंने ये टेक्निक ईजाद की थी ग्राम स्टेनिंग जिसे हम कहते हैं, ठीक है, to distinguish the two types of bacteria, जिससे कि हम दो प्रकार के बैक्टीरिया को अलग-अलग क्या कर सके, डिस्टिंग्विश कर सकें, अलग-अलग कर सकें, based on the difference in their cell wall structure. ये अलग-अलग किस बेस पे हम लोग करते थे, जो मेन तरीका था वो, क्योंकि इन दोनों बैक्टीरिया का जो सेल वॉल था उनके स्ट्रक्चर में डिफरेंस था। अब डिफरेंस क्या था दोनों के स्ट्रक्चर में, देखो बता दूँ मैं पहले ही। जो ग्राम पॉजिटिव थे ना, उनका जो पेप्टाइडोग्लाइकन जो, ठीक है, ये अंदर साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, क्या है ये, ध्यान से, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन, उसके ऊपर पेप्टाइडोग्लाइकन की एक मोटी सी परत। लेकिन जो ग्राम नेगेटिव थे उसमें मेम्ब्रेन, पेप्टाइडोग्लाइकन की एक पतली सी परत और उसके ऊपर एक और आउटर मेम्ब्रेन हुआ करती थी। तो ये डबल मेम्ब्रेन है, ये बात समझ में आ रही ना। तो इनका ये सेल वॉल का जो क्या है डिफरेंस हुआ करता है। ग्राम पॉजिटिव में ये होता है इसीलिए पर्पल हो जाते हैं, इसमें नहीं होता है इसीलिए रेड हो जाता है ये। आओ देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो gram the gram positive bacteria retain the crystal violet, तो ग्राम पॉजिटिव है वो क्रिस्टल वायलेट कलर अपने पास रख लेता है, मतलब स्टेनिंग करेंगे जब तो उसके अंदर क्रिस्टल वायलेट कलर के दिखाई पड़ते हैं। And stain purple whereas gram negative bacteria lose crystal violet. जब हम उसको वॉश कर देते हैं, प्रोसेस आने वाली है, तो नेगेटिव वाले बैक्टीरिया होते हैं जो पर्पल कलर होता है उनके, अ, सेल वॉल से हट जाता है एंड स्टेन रेड, और उनके ऊपर लाल कलर आता है, जब उसके ऊपर लाल कलर की डाई डालते हैं हम लोग। Thus the two types of bacteria distinguished by gram staining. इस प्रकार हम इन दोनों बैक्टीरिया को ग्राम स्टेनिंग की हेल्प से क्या कर सकते हैं, पहचान सकते हैं। अब अगर हम बात करें आगे, क्या कह रहा है, gram negative bacteria are more resistant and antibodies, resistant to antibodies because their cell wall is impenetrable. Gram negative bacteria सीधी सी बात है ज्यादा खतरनाक होते हैं। ये एंटीबॉडीज जो होती हैं, एंटीबायोटिक्स हमारी जो हम खाते हैं, उनके खिलाफ ये ज्यादा आसानी से काम कर चली जाती हैं, इसलिए ये ज्यादा खतरनाक होते हैं, क्योंकि इनकी जो वॉल है वो इम्पेनेट्रेट, अ, पेनेट्रेबल है, उनकी दीवार के अंदर घुसना आसान नहीं है, डबल लेयर होती है ना वो, तो उसके अंदर घुसना आसान नहीं है। देखो जरा क्या किया गया है, देखो प्राइमरी स्टेन क्रिस्टल वाला डाला जाता है दोनों के अंदर, ऐसे स्लाइड ले ली, दोनों बैक्टीरिया के अंदर क्या डाल दिया, ठीक है, दोनों के अंदर क्या, दोनों बैक्टीरिया ने, बैक्टीरिया ने क्या ले लिया, हम यहाँ देख सकते हैं, एक राउंड शेप का है, एक, अ, बेसिलस शेप का है, मतलब रॉड शेप का, दोनों ने क्रिस्टल वायलेट कलर ले लिया। All bacteria will be stained bluish to bluish purple. फिर primary stain for 1 minute then wash with water, फिर हम क्या कर देंगे, पानी से धुल देंगे। फिर मॉर्डेंट, मॉर्डेंट होता है एक तरह का जिससे कि जो कलर है वो और ज्यादा क्या हो जाए, गहरा हो जाए। उसके लिए हम लोग ग्राम्स आयोडीन का इस्तेमाल करते हैं। Enhance the crystal violet staining by forming crystal violet iodine complex. जो क्रिस्टल वायलेट होते हैं वो आयोडीन के साथ मिल जाते हैं, कलर और गहरा हो जाता है। तो अभी भी दोनों के दोनों कैसे हैं, पर्पल कलर के ही दिख रहे हैं। अब हम क्या है, Lugol's iodine for 1 minute then wash with water, फिर पानी से हमने इसे धुल दिया। पानी से धुलने के बाद हमने क्या किया, डीकलराइजर, हमने अल्कोहल या एसीटोन से इसको वॉश कराया। Decolouriser washes away the primary stain from gram negative bacteria, क्योंकि ग्राम नेगेटिव में हमने देखा था एक ही लेयर थी, तो यहां से क्या है इजीली वो सारा पर्पल कलर जो अल्कोहल था वो सारा पर्पल कलर लेके चला गया। ये वापस से क्या हो गया, पर्पल फ्री हो जाते हैं, ये, ये क्या हो जाते हैं, पर्पल फ्री हो गए। फिर हमने इसको धुल दिया इससे, और फिर हम वापस से इसमें क्या कर रहे हैं, अब इसको धुलने के बाद ये सारे क्या हो गए, पर्पल फ्री हो गए। फिर हम काउंटर स्टेन डालते हैं, दूसरा तरह का कलर डालते हैं, कार्बोल फ्यूशिन या सेफ्रानिन, जो कि लाल कलर का होता है, क्योंकि इनका तो पेप्टाइडोग्लाइकन ने पहले से ही पर्पल कलर ले रखा, अब और जगह नहीं है तो ये तो कलर नहीं होते हैं, लेकिन क्योंकि इनकी लेयर खाली हो गई है तो ये क्या है, रेड हो जाते हैं। तो इस प्रकार से हमको एक रेड दिखाई पड़ता है और एक हमें पर्पल दिखाई पड़ता है। तो ग्राम नेगेटिव वाले रेड होते हैं और ग्राम पॉजिटिव वाले पर्पल होते हैं। बेटा ये 1 मार्क्स क्वेश्चन के लिए पढ़ लेना, ये प्रोसेस पूरी आ सकती है, ये प्रोसेस पूरी आपको पढ़नी है, याद करनी है। क्लियर है बातें? ऐसी ही चार्ट बना के आ जाओगे तब भी चलेगा। ओके, ये दोनों का स्ट्रक्चर समझ में आ गया। ग्राम पॉजिटिव में ये पेप्टाइडोग्लाइकन की मोटी लेयर होती है, या पेप्टाइडोग्लाइकन की एक ही लेयर है, प्लस यहाँ पे दो मेम्ब्रेन है हमारे पास, डबल लेयर है। Difference between gram negative and gram positive bacteria, इन दोनों का डिफरेंस देख लें भैया। तो सेल वॉल की बात करें तो स्मूथ सेल वॉल है, इसकी वेवी सेल वॉल होती है, लहर जैसी होती है, ग्राम नेगेटिव या gram positive. Observation under microscope, ठीक है। बैक्टीरियल कल्चर अपीयर्स पर्पल, ये पर्पल अपीयर होते हैं, ये रेड अपीयर होते हैं। Retaining to the dye, retain the crystal violet stain, ये क्रिस्टल वायलेट स्टेन रख लेते हैं। Do not retain the crystal violet stain, retain मतलब अपने पास जब अल्कोहल से धुलते हैं तो क्रिस्टल वायलेट स्टेन चला जाता है। प्रेजेंस ऑफ आउटर मेम्ब्रेन, यहाँ प्रेजेंट है पॉजिटिव में, यहाँ एब्सेंट है।
ठीक है, peptidoglycan thick and multi layer, यहां उल्टा हो गया हमें लग रहा है, आउटर मेम्ब्रेन यहां एब्सेंट होगा और यहां प्रेजेंट होगा, है ना, ग्राम नेगेटिव प्रेजेंट थी। पेप्टाइडोग्लाइकन थिक और मल्टी लेयर होता है, यहां पे थिन और सिंगल लेयर होती है। पेरीप्लाज्मिक स्पेस ये जो होता है देखो, मेम्ब्रेन और आ, इसके बीच में जो स्पेस है उसको हम क्या कह रहे हैं, पेरीप्लाज्मिक स्पेस, यानी पेप्टाइडोग्लाइकन और मेम्ब्रेन के बीच में, ठीक है। देखो नेगेटिव में दो लेयर है नीचे ऊपर, ठीक है। तो पेरीप्लाज्मिक स्पेस इसमें कुछ बहुत ज्यादा नहीं है क्योंकि मोटी सी परत हो जाती है और इसमें मौजूद होता है। थिकनेस ऑफ सेल वॉल 20 से 80 नैनोमीटर है, इसमें 5 से 10 नैनोमीटर है। सेल वॉल की थिकनेस पतली होती है। लाइपोपॉलीसैकेराइड ससेप्टिबल टू एनायनिक डिटर्जेंट, इसमें नॉट प्रेजेंट है, present in high quantity, susceptible है, वेरी लेस ससेप्टिबल है, ठीक है। ससेप्टिबल टू एनायनिक डिटर्जेंट मतलब एनायनिक डिटर्जेंट से क्या होगी, उसको एक तरह से एब्जॉर्ब करेगी, पकड़ेगी। लिपिड कंटेंट की बात करें बहुत कम होता है, काफी हाई होता है। लाइपोप्रोटीन कंटेंट की बात करें वेरी लो, वेरी हाई, ठीक है। टिकोइक एसिड, टिकोइक एसिड एक केमिकल पाया जाता है, प्रेजेंट होता है, इसमें एब्सेंट होता है, ठीक है। वायरुलेंस, ये लेस वायरुलेंट है, मतलब उतना ज्यादा पैथोजेनिक नहीं है, उतनी ज्यादा डिजीज पैदा नहीं करते, लेकिन ये बहुत ज्यादा डिजीज पैदा करने वाले होते हैं ये। ससेप्टिबिलिटी टू एंटीबायोटिक, ये हाईली ससेप्टिबल है, मतलब एंटीबायोटिक इनको मार डालते हैं, ये लो ससेप्टिबल है, एंटीबायोटिक उनको जल्दी नहीं खत्म कर पाते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो बेसिलस, क्लोस्ट्रीडियम और ये एंट्रोबैक्टर और एसिडोबैक्टर, ठीक है ना। तो ये पढ़ा होगा आपने, और नहीं पढ़ा तो यहां से उसके पांच छह पॉइंट भी याद करेंगे तब भी चलेगा। मेन इसका पेप्टाइडोग्लाइकन वाला तो याद रखना ही है। दूसरा बैक्टीरिया की शेप, इसको मैं पहले ही बता चुका हूं। कोकस मतलब गोल गोल होते हैं, न्यूमोनिया, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया, ठीक है। ये जो रॉड शेप होता है इसे हम लोग क्या कहते हैं, ये देखो ये डायप्लोकोकस है, ये स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टो होता है रॉड शेप, इस तरह गोल गोल हो गया ये, ठीक है ना, स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेनिस। देन टेट्राड चार के शेप में होगा। सार्सिना क्यूब की शेप में, ये क्या होता है, क्यूब। ये बंच आ गया, स्टेफाइलो, ये बंच हो गया, ठीक है, स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, ठीक है, सार्सिना वेंट्रिकुलाई। देन ये तो हो गया शेप के आधार पर। दूसरा हम लोग इसको इनके फ्लाजिला के आधार पे, हम्म, ठीक है, अच्छा ये तो हो गया कोकस, ठीक है, कोकस वाले आ गए। ये बेसिलस है, रॉड शेप, बेसिलस मतलब रॉड शेप, ये देखो रॉड शेप, ये रॉड शेप के बैक्टीरिया है। इसमें भी क्या है, चेन बनेगी तो चेन ऑफ बेसिलाई, इसे हम लोग ये बोल सकते हैं, स्ट्रेप्टोबैसिलाई बोल सकते हैं, ठीक है। देन फ्लाजलेट रॉड, फ्लाज रॉड है और इसमें क्या निकला हुआ है, फ्लाजला निकला हुआ है। स्पोर फॉर्मर, ये स्पोर बनाने वाला है। स्पाइरुलिना स्पाइरल शेप का है, वाइब्रियो कॉमा शेप का है, ये इस टाइप से रहता है ये। तो इस हम लोग क्या है, स्पायरोकीट वेव टाइप का रहेगा। तो स्पाइरल्स वाले हैं, रॉड वाले हैं, स्फेयर वाले हैं। बैक्टीरिया के शेप्स के आधार पे हम इसको जनरली क्या करते हैं, डिस्टिंग्विश करते हैं, ठीक है। तो लास्ट में हम देख लें इसको क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया, ये डिटेल में नहीं जाना, केवल हम फटाफट इसके क्या कर लेने हैं, समझ लेना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन कई बार अराइज हो जाता है। On the basis of mode of nutrition की बात करें तो बैक्टीरिया फोटोऑटोट्रॉफ हो सकता है, खुद से खाना बनाने वाला, कीमोऑटोट्रॉफ केमिकल से खाना बनाने वाला, या हेटेरोट्रॉफ दूसरों पर डिपेंड करने वाला। ये कैसे होते हैं? ये पैथोजेनिक होते हैं। ये कैसे होते हैं? ये पैथोजेनिक होते हैं। On the basis of optimum temperature requirement for growth, कितना टेम्परेचर चाहिए उनकी ग्रोथ के लिए, तो लेस देन जीरो या जीरो चाहिए तो साइको, साइक्रोफाइल्स कहते हैं, पच्चीस से चालीस वालों को मीजोफाइल्स कहते हैं, बहुत ज्यादा है ना पचास या सौ डिग्री चाहिए होगा तो थर्मोफाइल्स कहते हैं। On the basis of pH, ठीक है, जो एसिडिक एनवायरनमेंट में रहना पसंद करते हैं एसिडोफाइल्स, जो बेसिक में रहना पसंद करते हैं अल्कालीफाइल्स, जो न्यूट्रल में रहना पसंद करते हैं neutrophiles. On the basis of salt concentration, अगर साल्टी एरिया में रहना चाहेंगे तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, halophiles. On the basis of gases requirement, किस प्रकार की गैस की रिक्वायरमेंट है, ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए, प-, जरूरी है, बिना उसके मर जाएँगे तो ऑब्लिगेट एरोब। ऑक्सीजन चाहिए नहीं है तो भी चल जाएगा तो फैकल्टेटिव एरोब। ऑक्सीजन नहीं चाहिए, ऑक्सीजन मिली तो मर जाएँगे तो ऑब्लिगेट एन एरोब। और कैनोफाइल्स require CO2 for growth, यानी कार्बन डाइऑक्साइड के बिना ये मर जाएँगे, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए इनको ग्रोथ के लिए। On the basis of morphology, morphology के हिसाब से उन्होंने डिस्कस किया ऊपर, है ना, कोकस, रॉड और स्पाइरल वाला। On the basis of gram staining, ये भी डिस्कस किया हमने, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव के हिसाब से डिस्कस कर सकते हैं। स्पोर के हिसाब से डिस्कस कर सकते हैं, कुछ स्पोर बनाते हैं कुछ स्पोर नहीं बनाते हैं। जो स्पोर बनाते हैं उसमें दो प्रकार के होते हैं, एंडोस्पोर और एक्सोस्पोर। यानी कि एंडोस्पोर मतलब अपनी बॉडी के अंदर स्पोर बनाएँगे और एक्सोस्पोर मतलब जो सेल के बाहर स्पोर बनता है। ठीक है, एक सेल है स्पोर अंदर बन रहे हैं और एक सेल है स्पोर बाहर बन रहा है, तो एक्सोस्पोर और ये एंडोस्पोर। और लास्ट में on the basis of flagella की बात करें, जिसके ऊपर कोई फ्लाजला नहीं होता उसे एट्राइकस कहते हैं, जिसके पास एक ही फ्लाजला होता है उसे मोनोट्राइकस कहते हैं, जिसके पास एक ही तरफ, एक ही तरफ बहुत सारा बंच होता है उसे लोफोट्राइकस कहते हैं, दोनों तरफ बंच होता है तो एम्फीट्राइकस कहते हैं, पूरी बॉडी पे फ्लाजला फैला हुआ है तो पेरिट्राइकस कहते हैं। क्लियर हुआ? तो ये था अपना आज का मजेदार सा लेक्चर, उम्मीद है मजा आया होगा। ठीक है, तो इसको क्या करना है, एक बार और देख लेंगे, रिपीट कर लेंगे इसको, या अगर साथ साथ में नोट्स बना ले फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। तो कुछ नहीं बेटा, सिंपल सी चीज है, जैसे मैंने बताया, इसके बारे में पढ़ते चले आ रहे हो। थोड़ा सा अगर अभी अभी जस्ट इलेवंथ किया है, मतलब एक साल पहले किया है, यानी कि इंटर करने के बाद अभी कर रहे हो या नीट की तैयारी करते रहो तो, तो ये काफी आसान लगा होगा। अदरवाइज कुछ नहीं करना है, एक बार पढ़ लेना है, मेन मेन चीजों को दिमाग में रख लेना है और रिवाइज करना है। ठीक है ना। नोट्स डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है बात। बाकी ये mind nurture ऐप है जिससे बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं और जुड़ रहे हैं, तो अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ जुड़ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज जो है वो क्या है, आपको रिवीजन करना है। रिवीजन के बिना कुछ भी नहीं होने वाला है। ओके, तो पढ़ोगे और रिवाइज करोगे। All the best.